अगर आप भी चाहते हो आपके ब्लॉग से इस तरह की अर्निंग हो, आपके ब्लॉग का आरपीएम हाई हो, कम Traffic में ज़्यादा पैसे बने, तो इसके लिए आपको बनाना पड़ेगा International Blog, जहां पर यूएस, यूके, कनाडा जैसे देशों से Traffic आएगा और वहां पर पैसे आपको ज़्यादा बनेंगे। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं International Blogging के बारे में बिल्कुल स्क्रैच से। और यहाँ पे मैं आपको केवल सेटअप करके छोड़ नहीं दूंगा, यहाँ पे हम बात करेंगे कंप्लीट स्ट्रेटजी के साथ, इनसाइट के साथ, डेटा के साथ कि कैसे International Blog के लिए niche चुनते हैं, कैसे हम International Blog के लिए कीवर्ड रिसर्च करते हैं, कैसे International Blog के लिए Domain सेलेक्ट करते हैं, कैसे हम कंटेंट स्ट्रेटजी बनाते हैं, कैसे कंटेंट राइटिंग करते हैं, ब्लॉग सेटअप कैसे करते हैं, कंटेंट को ऑप्टिमाइज कैसे करते हैं, बैकलिंक्स कैसे बनाते हैं और कितने तरीके से हम मोनेटाइज कर सकते हैं, राइट। तो ये कंप्लीट पैकेज होने वाला है जो कि आपको ना कहीं पे भी नहीं मिलेगा। कहीं पे भी आप किसी के वीडियो देख डालोगे तो आपको इस तरह की स्ट्रेटजी नहीं मिलेगी। तो इसलिए सीट बेल्ट लगा लीजिए, पेन पेपर लेके बैठ जाइए, लैपटॉप ऑन कर लीजिए और इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि इसमें जो चीज़ें मिलेंगी वो कहीं पे नहीं है। जैसा सबसे पहले अगर आपको International Blog बनाना हो तो आपके दिमाग में कौन सा सवाल आएगा? यही आएगा ना कि भाई किस टॉपिक पे बनाऊं, किस niche पे बनाऊं। तो हमारा जो पहला स्टेप है यही है कि हम अपना International Blog किस niche पर बनाएं। वैसे ऑलरेडी मैं बता चुका हूं niche रिसर्च कैसे करते हैं। मैंने International Blog के लिए नीचेस भी शेयर किए हैं, लास्ट वीडियो में ही मैंने बताया है कुछ ऐसे टॉप नीचेस जिसको मैंने रिसर्च करके डेटा को कलेक्ट किया था। आसान तरीका होता है niche सेलेक्ट करने का, वो है हमारा इंटरेस्ट। लेकिन अब ऐसा नहीं है कि लाइक हमारा इंटरेस्ट कुछ भी हो तो हम कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं, हमारा इंटरेस्ट उस मार्केट के साथ अलाइन होना चाहिए, राइट। कि लाइक हम अब सपोज जैसे हम क्रिकेट के बारे में अगर हम लिख रहे हैं तो यूएस मार्केट के लिए तो लिख ही नहीं सकते क्योंकि वहाँ पे उतना चीज़ें नहीं है, राइट। तो ये चीज़ ध्यान देना है कि जो भी हमारा इंटरेस्ट है सबसे पहले हम उसका लिस्ट बनाएं और उसके बाद हम दूसरे नंबर पे क्या करें, हम मार्केट चुनें कि लाइक हम किस मार्केट को टारगेट करने वाले हैं, लाइक यूरोपियन मार्केट को या फिर अमेरिकन मार्केट को, ये पहले तय कर लें, अफ्रीकन मार्केट को, राइट, या मिडिल ईस्ट को। जब मार्केट तय कर लेंगे उसके बाद उसी हिसाब से जो उस मार्केट के लिए अलाइन हो रहा है वो आपके जितने भी इंटरेस्ट है उनको एक साइड में कर लो। अब दूसरे स्टेप में एकदम सिंपल सा स्टेप है, कुछ नहीं करना है। आज के समय में इतने टूल्स हैं कि आपको ना दिमाग खपाने की ज़रूरत ही नहीं है। चैट जीपीटी पे जाना है, जो भी आपके इंटरेस्ट हैं उससे रिलेटेड सब टॉपिक्स या फिर एक्टिविटीज, ठीक है, या फिर उससे रिलेटेड प्रोडक्ट सर्विसेज, जो भी चीज़ें हैं वो फाइंड करना है। आपको बस एक कमांड लिखना है चैट जीपीटी पे छोटा सा, और देखेंगे इस तरह का पूरा लिस्ट दे देगा। अब देन थर्ड स्टेप में जाना है आपको। थर्ड स्टेप में क्या करना है, आपको कुछ SEO टूल्स हैं जिनका इस्तेमाल करना है। अगर आपके पास पैसे हैं तो आप पेड टूल का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे H R F, H R F हो गया या फिर लाइक एस एम का कीवर्ड मैजिक टूल हो गया। लेकिन अगर आप फ्री हैं, पैसे नहीं हैं, तो ये एक टूल है जो कि सिंपल सा बहुत ही इंसाइटफुल डेटा देता है, गूगल ट्रेंड। यहाँ पे जाना है, जो नीच आपने सेलेक्ट किया है उसको गूगल ट्रेंड में इंटर करना है। इंटर करने के बाद मार्केट सेलेक्ट करना है कि किस मार्केट के लिए उस नीच को आपने सेलेक्ट किया है। वहाँ पे देखेंगे कंट्रीज़ का लिस्ट आता है। मार्केट मतलब कंट्री, कोई कंट्री हो गया, जैसे यूएसए हो गया, कनाडा हो गया, यूके हो गया, इंडिया भी हो सकता है, यूएई हो गया। अब यहाँ पे जैसे मार्केट सेलेक्ट करके आप देखेंगे कि आप देखिए कि पिछले महीने से कितना सर्च ग्रो हुआ है, पिछले 90 डेज में कितना सर्च ग्रो हुआ है, पिछले एक साल में इसका क्या जो कीवर्ड है उसका क्या इम्पैक्ट रहा है। आपको समझ में आ जाएगा एक कीवर्ड पे लोग हैं, लोग सर्च कर रहे हैं, आज के समय में उसकी रिलेवेंसी ट्रेंड में है कि नहीं है। अगर है आप उस कीवर्ड को सेलेक्ट कर सकते हैं। ऐसे जो नंबर आप कीवर्ड हैं, देखिए ये एक बार का प्रोसेस नहीं है, हो सकता है आपका जो इंटरेस्ट है उसमें से 10 निकल के आए लिस्ट, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूँ। अब जो दूसरा तरीका है नीच फाइंड करने का, लाइक मार्केट डिमांड के आधार पे हम नीचे सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि आज के समय में आप सभी ने देखा होगा कि पिछले एक साल दो साल से ए आई ए आई ए आई, हर जगह ए आई, राइट। मतलब कितने वेबसाइट बन गए ए आई के, कितने टूल्स बन गए ए आई से रिलेटेड, कितने लोगों ने कितना पैसा कमा लिया, कोई उसकी सीमा नहीं है। केवल एक कीवर्ड ए आई पे, राइट। किसी ने एआई टूल बनाया, किसी ने एआई ब्लॉग बनाया, किसी ने एआई डायरेक्टली बनाया, किसी ने एआई न्यूज बनाया, ठीक है, किसी ने एआई एफिलिएट पे काम किया। अलग अलग तरीके से लोगों ने लाखों करोड़ों डॉलर कमाए। इसी तरह मार्केट डिमांड जिस तरह से है उस तरीके का ब्लॉग बना सकते हैं, उस तरीके के टॉपिक्स पे ब्लॉग बना सकते हैं। अब मार्केट डिमांड कैसे फाइंड करना है, इसके लिए बहुत सारे जो रिसर्च टूल हैं, जैसे स्टेटिस्टा है, यहाँ से आपको मार्केट के डेटा मिल जाते हैं। मंकी सर्वे है, वहाँ से डेटा मिल जाते हैं। मार्केट रिसर्च टूल है जहाँ से आपको इंसाइटफुल डेटा मिलते हैं इंडस्ट्री के बारे में कि कौन सी इंडस्ट्री ग्रो हो रही है, कौन सी इंडस्ट्री में डिमांड बढ़ रहा है, कौन सी इंडस्ट्री में आगे चल के क्या क्या चीज़ें होने वाली हैं। ये सब चीज़ें, ये चीज़ें आप न्यूज़ से भी फाइंड कर सकते हो। अभी लेटेस्ट का एग्जांपल दूँ, जैसे अभी आपने सुना कि जियो और जो हॉट स्टार है वो मर्ज हो रहा है, लाइक जियो सिनेमा जो है वो मर्ज हो रहा है। तो अब जो हॉट स्टार है ना हॉट स्टार रहेगा और ना जियो सिनेमा जियो सिनेमा रहेगा, जियो हॉट स्टार बन रहा है। और आपने न्यूज भी सुना होगा कि एक लड़के ने डोमेन ही बाय कर लिया है भाई। तो ऐसे आप अब एक नया सेगमेंट क्रिएट हो गया, लाइक कई सारे लोग जो हॉट स्टार को टारगेट करके ब्लॉग बना रहे होंगे उसके हाउ टू गाइड चीज़ों के बारे में, अब वो जियो हॉट स्टार के बारे में ब्लॉग ब्लॉग बनाए। तो ये मार्केट ट्रेंड है, जो भी मार्केट, ये मार्केट डिमांड है, जो भी मार्केट में डिमांड जनरेट होगा उससे रिलेटेड आप कंटेंट उस गैप को आप फिल कर सकते हो अपने कंटेंट के थ्रू। अब मैं आपको कुछ जो है ग्रोइंग मार्केट डिमांड के बारे में बताने वाला हूँ, जो कि ग्रो कर रहे हैं ओवर द पीरियड. उनका ग्रोथ जो भी लाइक फ्यूचरिस्टिक प्रिडिक्शन वाले रिपोर्ट्स हैं उनके हिसाब से वो आगे चल के और ग्रो होने वाले हैं। एआई का आपने सुन ही लिया है। एक चीज़ और ग्रो होने वाली है वो है साइबर सिक्योरिटी। जितने ज़्यादा टेक्नोलॉजी आएगा उतना ज़्यादा साइबर सिक्योरिटी के डिमांड बढ़ेंगे। टेली हेल्थ जो है, वर्चुअल हेल्थ केयर, ये सेगमेंट बहुत ज़्यादा ग्रो होने वाला है आगे चल के। रिन्यूएबल एनर्जी जैसे कि वाटर, सोलर, विंड, ठीक है, ईवी का आप क्रेज देख ही रहे हैं कि लाइक हर एक कंट्री का अपना टारगेट है कि 2030 तक हम पूरा पेट्रोल वाली गाड़ियां हटा देंगे, ये सब कर देंगे। तो चांसेज हैं, अभी देखिए लग नहीं रहा लेकिन चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। अगर देखा जाए पेनिट्रेशन ईवी का तो आप चाइना मार्केट देखिए, आप नॉर्वे मार्केट देखिए, यहाँ पे कम्प्लीटली जो है ईवी ओवरटेक कर चुके हैं। तो ऐसे इसका ग्रोथ डे बाय डे बहुत ज़्यादा है अलग अलग मार्केट में। जीरो वेस्ट वाले प्रोडक्ट का डिमांड धीरे धीरे बढ़ रहा है। ग्रीन बिल्डिंग और स्पेस एक ऐसा फील्ड है जो जिसके बारे में अभी कंटेंट उतने ज़्यादा नहीं है, चाहे यूट्यूब पे हो गया चाहे ब्लॉग पे हो गया। तो फ्यूचर में इसका भी डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है। इस स्पेस से related like space tourism, space exploration, space learning से रिलेटेड चीज़ें उस पर हम कंसीडर कर सकते हैं। तो ये सब मार्केट डिमांड के हिसाब से इस तरह के नीचेस में जा सकते हैं। अब ऐसा नहीं है कि इन्हीं डायरेक्टली ये नीच हो गए आपके, इसके अंदर आप चुन सकते हो। इसके अंदर बहुत सारे सब कैटेगरीज होंगे, बहुत सारे सब टॉपिक होंगे जिन पे हम ब्लॉग बना सकते हैं। जैसा मैंने बताया ना, स्पेस, उसमें स्पेस टूरिज्म उसका एक सब कैटेगरी है। और सेम आपको रिपीट करना है वही चीज़ कि आपने कोई एक ग्रोइंग मार्केट को सेलेक्ट किया, उससे रिलेटेड जो भी सब टॉपिक्स हैं आप फाइंड करो। सब टॉपिक फाइंड करने के बाद आप सब टॉपिक कैसे फाइंड करना है, चैट जीपीटी पे जाना है, वहाँ पे टॉपिक डालिए, सब टॉपिक निकाल के दे देगा। उसके बाद आप सेम गूगल ट्रेंड के हेल्प से या फिर अदर SEO टूल्स की हेल्प से आप पता करो कि इसका जो मार्केट है ग्रो हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है, अभी सर्चेज है कि नहीं है, उस पर काम करना स्टार्ट करो। तीसरा तरीका है लाइक International Blog के लिए नीच फाइंड करने का, खुद से सोचो। जैसे बहुत सारे लोग एक्सपीरियंस हो जाते हैं काम करते करते, उनको नॉलेज हो जाता है, उनको पता हो जाता है कि कौन कौन से फैक्टर हैं जिनको मैं कंसीडर करके एक ब्लॉग नीच सेलेक्ट कर सकता हूँ। तो ब्रेन स्टॉर्म कर सकते हो आप, लाइक जैसे कि उसका कंपटीशन कितना है, उसमें सर्चेज कितने हैं, उसका मार्केट कितना है, वहाँ पे अर्निंग की अपॉर्चुनिटी कितने हैं, ये सब चीज़ों को कंसीडर करके आप किसी नीच को सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे हमने जो नीच सेलेक्ट किया वो ब्रेन स्टॉर्म करके ही सेलेक्ट, हमने मार्केट के बारे में रिसर्च किया, हमने कई सारे कंसिडरेशन लिए कि लाइक हमने यूएस मार्केट को ही टारगेट किया, बट यूएस मार्केट में हमने एक पर्टिकुलर सिटी को ही टारगेट किया, हमने पूरे मार्केट को टारगेट नहीं किया। तो हमने क्या किया, पहले लिस्ट बनाया कि जैसे हर एक स्टेट में या पूरे कंप्लीट कर लीजिए यूएस में कि ऐसे सिटीज़ कौन-कौन से हैं जहाँ पे 5 लाख से ज़्यादा की आबादी है। उन सिटीज़ में गए, उन सिटीज़ में से मैंने अपने नीच के अकॉर्डिंग एक सेलेक्ट किया एक सिटी। तो ये आप ब्रेन स्टॉर्म कर सकते हो अपने तरीके से, ये हर एक का अलग-अलग होता है।
हर एक का नीच सेलेक्ट करने का अलग अलग होता है। जैसे कि मैंने एक इंटरव्यू देखा था, बादल जी हैं जो कि उड़ीसा के रहने वाले हैं अपने, उनका था वो गूगल ट्रेंड की हेल्प से नीच सेलेक्ट करते थे। कोई लोग मार्केट को ट्रैक डाउन करते रहते हैं लंबे समय से, उसके मदद से उसमें से नीच निकालते हैं। तो ये आपका कोई कई सारे लोग जैसे ब्रेन स्टॉर्म करते हैं, सीजन के हिसाब से नीच चुन लेते हैं। तो ये ब्रेन स्टॉर्मिंग कंप्लीटली आप पे डिपेंड करता है कि आप किस तरह से सोचते हैं, किस तरह से काम करते हैं। ये थोड़ा सा एक्सपीरियंस गेन करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो इस तरीके से आपको नीच सेलेक्ट कर लेना है। आप सभी ने हो सकता है नीच चुन भी लिया हो, अगर नहीं चुना है भाई तो मैंने नीचे ना लिस्ट दिया है नीच का खुद से बना के, उसमें से आप जाके अपने इंटरेस्ट के हिसाब से उसे अलाइन करके चुन लो। अब जो सेकेंड स्टेप आता है, मैं कुछ चीज़ों को ना अरेंज अलग तरीके से किया हूँ। इसका रीज़न क्या है कि मैंने जो एक्सपीरियंस किया है, अगर ये चीज़ें लाइक पहले होती हैं तो उसका बेनिफिट होता है। जैसे मैं यहाँ पे जो सेकंड स्टेप में ला रहा हूँ ना, लाइक जो International Blog है उनके लिए कीवर्ड कैसे फाइंड करें, इस स्टेप को, ना कि ब्लॉग सेटअप करने। इसका बहुत बड़ा कारण है जो कि आपको साइकोलॉजिकली बहुत मजबूत बनाता है कि आपको ब्लॉग शुरू करना है कि नहीं शुरू करना है। मैं उन लोगों का पैसा नहीं बर्बाद करना चाहता हूँ कि लाइक पहले सेटअप कर लो भाई, उसके बाद हम देखेंगे, क्योंकि आपने पैसा पहले खर्च कर दिया, उसके बाद काम नहीं हुआ तो गड़बड़ हो जाएगा। तो पहले आप जान लो कि भाई आप ये कर सकते हो, देन आप शुरू करो, राइट। तो यहाँ पे कीवर्ड रिसर्च कैसे करना है, तो जैसे आपने एक नीच चुन लिया, ठीक है, तो आपके पास एक बेसिक आइडिया हो गया है जो कि कीवर्ड रिसर्च का सबसे पहला रिक्वायरमेंट होता है। क्योंकि कीवर्ड रिसर्च तभी करोगे ना जब आपके पास कुछ होगा। ब्लैंक में तो कीवर्ड रिसर्च नहीं होता ना दोस्त, आपके पास कोई इनिशियल कीवर्ड होना चाहिए जो कि इंटर करोगे, इनिशियल टॉपिक होना चाहिए। तो हमने नीच चुन लिया है, हमारे पास इनिशियल आइडिया है, बेसिक आइडिया है कि हमें किस तरीके के कीवर्ड रिसर्च करने हैं। दूसरा, हमें अपना टारगेट लोकेशन पता होना चाहिए। ये दो फैक्टर हैं कीवर्ड रिसर्च के लिए बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि सपोज जैसे अगर आप International Blog बना रहे हो तो आपका ना टारगेट क्लियर होना चाहिए। अगर आपका टारगेट नहीं क्लियर होगा तो हो सकता है कि आप जो कंटेंट बना रहे हो वो उस मार्केट के साथ अलाइन नहीं हो रहा है, उस मार्केट के साथ सुटेबल नहीं है, आपका फायदा ही नहीं हो। वो चीज़ आपको ध्यान देनी है। तो कीवर्ड रिसर्च करने के लिए मार्केट में बहुत सारे फ्री टूल हैं और बहुत ही सारे पेड टूल हैं। फ्री टूल में बात करें तो हम लिमिटेड ऑप्शन के साथ एच आर एफ कीवर्ड जनरेटर का यूज कर सकते हैं, हम यूज कर सकते हैं वर्ड स्ट्रीम का फ्री कीवर्ड टूल यूज कर सकते हैं, गूगल कीवर्ड प्लानर तो हमारे पास है ही है फ्री में, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इन तीन कीवर्ड टूल का यूज करके जो फ्री में है इनका, अगर आपके पास पेड है तो पेड का भी। तो जैसे लाइक हमारा हम हमारा जो नीच है वो है मोल्ड रिमूवल। अब हम क्या करते हैं, जाते हैं वर्ड स्ट्रीम जो फ्री कीवर्ड है वहाँ पे डालते हैं। वहाँ पे जैसे हमने इंटर किया, इसको देखेंगे पूरा कीवर्ड का लिस्ट आ गया। अब हमारा देखेंगे यहाँ पे सीपीसी भी पता चल रहा है, हमें कीवर्ड्स के कंपटीशन भी पता चल रहे हैं, सर्चेज भी पता चल रहे हैं। हम क्या करेंगे, सारे कीवर्ड को यहाँ पे आपको अगर आप कंसीडर करना चाहें तो लो कंपटीशन वाले कीवर्ड को पहले प्रायोरिटी दे सकते हैं, बट यहाँ पे मैं सारे कीवर्ड्स को ही कॉपी करके अपने लिस्ट में ऐड कर लूँगा। अब लिस्ट बनाने के लिए आपको क्या करना है, सिंपल सा, जब आप इस स्टेप पे आओ, सेकंड स्टेप पे आओ, तो आप एक सीट बना लो, गूगल सीट बना लो। जो पहला कॉलम रखो वो रखो नीच का, दूसरा कॉलम कीवर्ड का, तीसरा कॉलम रखो कंटेंट का। तो दूसरे कॉलम में जो कीवर्ड वाला कॉलम है उसमें ले जाके इसको पेस्ट कर दो, ठीक है। इसी तरह आप गूगल कीवर्ड प्लानर में जाओ। गूगल कीवर्ड प्लानर का एक बहुत बड़ा, गूगल कीवर्ड प्लानर का एक बहुत बड़ा बेनिफिट क्या है मैं आपको बताऊं। यहाँ पे आप नैरो डाउन कर सकते हो अपनी मार्केट को। लाइक हमें एक कंट्री सर्च करना है, हमें सर्च करना है एक स्टेट, हमें सर्च करना है एक शहर, हम वहाँ तक जा सकते हैं। तो जैसे मैंने यहाँ पे जो मेरा टारगेट सिटी है मैंने उसको सेलेक्ट किया, ठीक है। वहाँ पे मैं गया और वहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद मैंने अपना कीवर्ड इंटर किया और आप देखेंगे उसके हिसाब से जो सर्चेज हैं उस शहर में जो सर्चेज हैं वो हमें पता चल रहा है। इसको भी मैंने क्या किया, कॉपी करके लिस्ट में ऐड कर लिया। तो इस तरीके से हम कीवर्ड रिसर्च कर सकते हैं। इसमें कंपटीशन हम सेलेक्ट कर सकते हैं, ईजी, हार्ड, मीडियम, तीन होते हैं मेनली। तो ईजी वाले के साथ सबसे पहले जा सकते हैं, इसको लो कंपटीशन कहीं पे कहते हैं, कहीं पे ईजी कहते हैं, उसको सबसे पहले हम सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम आप आसानी से अपने जो International Blog है उसका कीवर्ड लिस्ट बना सकते हो। क्योंकि जैसे आपने कंप्लीट किया कीवर्ड रिसर्च ना, आपके दिमाग दौड़ना शुरू हुआ कि किस किस कीवर्ड पे कंटेंट बना सकते हैं, किस किस कीवर्ड पे कंटेंट नहीं बना सकते हैं। ये सब चीज़ें आपके दिमाग में क्लियर होना स्टार्ट हो गई। आपके दिमाग में कहीं ना कहीं ये हिंट होना स्टार्ट हो गया कि या आप इस पे ब्लॉगिंग कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो। जैसा दूसरा स्टेप आपने किया, अब जब तीसरा स्टेप करोगे तो आपके दिमाग में पूरा क्लियर हो जाएगा कि आपको International Blog बनाना है या नहीं बनाना है। क्योंकि यहाँ पे मैंने उलटफेर जैसा मैंने बताया किया है। यहाँ पे तीसरे स्टेप में हम सीखेंगे कि International Blog के लिए कंटेंट कहाँ से फाइंड करें। इसके लिए मैं बहुत सारी चीज़ें नहीं बताऊंगा, इसके लिए मैं दो तरीके बताऊंगा, सात आठ तरीके दस तरीके मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, दो तरीके मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ। आपको International Blog के लिए कंटेंट मिल जाएगा। आपने अगर आप प्रोसेस के थ्रू आ रहे हो तो आपने एक चीज़ नोटिस किया होगा, यहाँ पे जो हम बात कर रहे हैं ना, वो बात कर रहे हैं सोलो नीच ब्लॉग, यहाँ पे हम एक मल्टीपल न्यूज ब्लॉग की बात नहीं कर रहे। तो इससे एक चीज़ हमारा जो क्लियर हो गया कि हमें कंटेंट किस टॉपिक पे बनाना है, पहला चीज़ हमारा क्लियर हो गया। जैसे मैंने मोल्ड रिमूवल सेलेक्ट किया, हो सकता है आपने like dog diet plan select किया हो, हो सकता है आपने स्नेक प्लांट सेलेक्ट किया हो, हो सकता है आपने लॉक स्मिथ सेलेक्ट किया हो, कुछ भी नहीं सेलेक्ट कर सकते हो आप, राइट। बट आपको क्लियर है कि आपको किस टॉपिक के बारे में लिखना है, आपका कंटेंट किस टॉपिक के अराउंड होगा, राइट। अब आपने जो कीवर्ड लिस्ट बनाया ना, केवल दो टूल का इस्तेमाल करके कंटेंट आइडिया लिस्ट भर भर के फाइंड कर सकते हो। जो पहला टूल है वो है आंसर द पब्लिक. बहुत बार इस टूल का नाम ले चुका हूँ। ये टूल ऐसा है जो आप कीवर्ड इंटर करोगे उसके अराउंड ये पूरा लिस्ट बना के दे देगा कंटेंट का। फॉर एग्जांपल यहाँ पे जैसे हम मोल्ड रिमूवल कीवर्ड इंटर करते हैं, और आप देखेंगे उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस बन पा रहे हैं वो हमें दे देगा। हमें क्या करना है, इस क्वेश्चन को उठाना है, अपनी लिस्ट में ऐड कर लेना है। अगर यहाँ से भी ना मिले तो दूसरा ऑप्शन आता है जहाँ से ह्यूमन क्वेश्चंस मिल जाते हैं, मतलब लोगों के पर्सनल सवाल होते हैं, वो है कोरा। रेडिट भी कंसीडर कर सकते हो, दोनों सेम तरीके का है, इसलिए मैं एक के बारे में बता रहा हूँ। कोरा पे जाना है आपको, बस अपना कीवर्ड जो टॉपिक आपका नीच है उसको एंटर करना है और आप देखेंगे, या फिर जो कीवर्ड लिस्ट आपने बनाया है उसमें से एक एक कीवर्ड उठा के यहाँ पे एंटर करोगे तो आप देखेंगे ऐसे बहुत सारे लोगों के क्वेश्चंस मिल जाएंगे जो कि अलग अलग तरीके से सवाल कर रहे हैं, उनके अलग अलग प्रॉब्लम है। और ब्लॉगिंग का मतलब ही है प्रॉब्लम का सोल्यूशन देना। तो आप उन क्वेश्चंस को लिस्ट कर सकते हो। कितना आसानी से मैंने बता दिया कि भाई क्वेश्चंस कैसे फाइंड करना है, लगाना आसान। अब यहाँ से आपका क्लियर कैसे होगा ब्लॉगिंग जर्नी, आपको आगे जाना है कि नहीं। आप जब क्वेश्चन देखें तो आपको समझ में आ गया कि भाई कंटेंट मैं लिख पाऊंगा कि नहीं लिख पाऊंगा, लंबे समय तक काम कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा, ये आपने तय कर लिया। अब जब ये आपका तय हो गया तो अभी इस स्टेट पे आप हो चुके हो, या तो आप इस वीडियो को देखना बंद कर दोगे या तो आप इस वीडियो को पूरा देखोगे, और मुझे उम्मीद है आप सभी पूरा देखोगे। तो जो नेक्स्ट स्टेप आता है इसके बाद कि हम International Blog के लिए Domain कैसे चुनें। Domain चुनने के बहुत सारे तरीके हैं दोस्तों, बहुत सारे अलग अलग लोग स्ट्रेटजी इस्तेमाल करते हैं। कोई ईएमडी चुनता है, कोई कीवर्ड बेस्ड Domain चुनता है, कोई ब्रांड बेस्ड, कोई कीवर्ड बेस्ड जो Domain चुनते हैं, कोई ब्रांड वाले Domain चुनते हैं, कोई अपना खुद का नाम रखते हैं, तरीके हैं। और कोई आप एक पैटर्न नहीं बता सकते हो कि ये वाला Domain चुनोगे तो आपका ज़्यादा चलेगा, ये वाला Domain चुनोगे तो कम चलेगा। जैसे आप देख सकते हैं अपने भाई के एक ब्लॉग है, इनके इन्होंने अपने नाम से ही बनाया है, अपना इनका नाम है, ठीक है, लेकिन अच्छा Traffic है। अब नाम में तो कोई भाई कोई niche है, कोई कैटेगरी है, ऐस, ऐसा तो नहीं है, राइट। लेकिन जब हम सोलो पे काम करते हैं तो हम कंसीडर करते हैं कि हम ऐसा Domain बनाएं कि जो कि हमारे टारगेट audience के लिए सटीक। अब सटीक कैसे होगा? दो ही स्ट्रेटजी अपनाना है भाई, बस सिंपल सा। मैं दो ही दो ही में खेला खत्म कर रहा हूँ। पहला, आप ऐसा Domain चुनो जिसमें आपका जो मेन कीवर्ड है, क्योंकि हम सोलो niche पे काम कर रहे हैं तो हमारा मेन कीवर्ड उसमें होना चाहिए। फॉर एग्जांपल जैसे dog vegan diet dot com, ये हमारा जो मेन कीवर्ड है उसी पे है। और जैसे आप अगर लॉक स्मिथ से रिलेटेड बना रहे हो, फॉर एग्जांपल लॉक स्मिथ बना रहे हो, तो लॉक स्मिथ आपका कीवर्ड हो गया। आप किसी सिटी को, जो टारगेट सिटी है, जैसे आप दुबई को टारगेट टारगेट कर रहे हो तो दुबई लॉक स्मिथ डॉट कॉम। मैंने जो Domain लिया है मेरा कीवर्ड है प्लस वो टारगेट लोकेशन है जो सिटी में टारगेट कर रहा हूँ। तो आपका दो दोनों चीज़ें हो, लोकेशन प्लस कीवर्ड हो या फिर कीवर्ड हो, ये दोनों चीज़ें तो में से कोई ना कोई एक होना चाहिए।
ऐसा Domain आपको चुनना है। अब आपने जब Domain चुन लिया इस तरीके से, तो देन नेक्स्ट स्टेप आता है भाई Domain कहाँ से खरीदें। तो देखिए Domain खरीदने के बहुत सारे प्लेटफॉर्म हैं। फिर मैं आपसे कहूँगा International Blog हो या लोकल ब्लॉग हो, किसी ब्लॉग के लिए आप Domain लाइक अलग अलग प्लेटफॉर्म से बाई कर सकते हैं, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। जैसे कि अगर बात करें नेमचीप है, गोडैडी है, ठीक है, आपका Hostinger जितने भी hosting प्रोवाइडर हैं सारे Domain सेल करते हैं। यहाँ से दो बहुत पॉपुलर हैं, नेमचीप और गोडैडी, बट मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ नेमचीप का। अगर आप Domain अलग प्लेटफॉर्म से, hosting अलग प्लेटफॉर्म से बाय करना चाहते हैं तो, वरना बहुत सारे hosting प्रोवाइडर हैं जो पहले साल के लिए Domain बिल्कुल फ्री में देते हैं, मतलब आपका हज़ार रुपये तक तो बचा देते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हो कि आपका Domain अलग प्लेटफॉर्म पर रहे और hosting अलग प्लेटफॉर्म पर रहे तो आप नेमचीप कंसीडर कर सकते हो। नहीं तो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ आपको फ्री Domain कैसे मिलेगा, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो नेमचीप में आप इंडिया से हो तो पेपाल के थ्रू ही पेमेंट कर सकते हो और कोई ऑप्शन नहीं है, क्रेडिट कार्ड या पेपाल। तो वहाँ पे फ़ायदा ये है कि जो प्राइवेसी आपकी जो लीक हो रही होती है गोडैडी के थ्रू या दूसरे प्रोवाइडर के थ्रू, वो नेमचीप के थ्रू नहीं होती है। सस्ता Domain होता है और प्लस आपकी प्राइवेसी जो है वो सिक्योर रहती है, फ्री में, पैसा नहीं देना पड़ता है। गोडैडी इसके लिए पैसा चार्ज करता है हर साल। तो ये दो प्लेटफॉर्म है जहां से आप बाय कर सकते हो। बट मेरा रिकमेंडेशन है अगर आप चाहते हो कि आपका hosting अलग रहे, Domain अलग रहे, तो नेमचीप, वरना मैं आपको सोल्यूशन दे रहा हूं नेक्स्ट स्टेप में। अब देखिए हमारे पास क्या क्या रेडी हो गया, रिकैप कर लेते हैं। हमने अपना Domain नेम चुन लिया, हमने अपना niche चुन लिया है, हमने कीवर्ड का लिस्ट बना लिया है, हमने कंटेंट का लिस्ट बना लिया है, हमने Domain नेम सेलेक्ट कर लिया है। अब बारी आती है कि ब्लॉग सेटअप कैसे करें। नेक्स्ट स्टेप है ये। कोई भी ब्लॉग हो बिना hosting के तो वो चल नहीं सकता, तो hosting हमें लेनी है। अब यहाँ पे एक पॉइंट है, hosting जो हमें चाहिए हमारे उस लोकेशन के साथ अलाइन होना चाहिए। जैसे अगर हम यूएस मार्केट को टारगेट कर रहे हैं तो हमारा वहाँ का hosting सर्वर वहाँ का लोकेटेड होना चाहिए। यानी हमें एक ऐसा सर्वर चुनना है, एक ऐसा hosting प्रोवाइडर चुनना है जो कि हमें उस मार्केट के लिए hosting दे रहा हो। सेम इसी तरह अगर कोई बाहर से इंडिया को टारगेट कर रहा है तो इंडिया के लिए, कोई यूरोपियन कंट्री को टारगेट कर रहा है तो वहाँ के लिए। तो इसके लिए जो प्लेटफॉर्म है सस्ता है। सस्ता इसलिए है क्योंकि अभी के टाइम पे देखिए ब्लैक फ्राइडे डील चल रहा है। ब्लैक फ्राइडे में क्या होता है, hosting बहुत ही ज़्यादा डिस्काउंट्स देते हैं दोस्तों, बहुत ज़्यादा एक नॉमिनल कॉस्ट आप पे करके hosting Domain दोनों खरीद सकते हो। 79% तक का discount मिल रहा है जो hosting यहाँ पे मैं शेयर करने वाला हूँ, और प्लस में आपको Domain एक साल का फ्री मिलेगा। तो गर्लफ्रेंड के साथ एक डेट या फिर एक नए तरीके से पैसा कमाने का सीखना, ये आप तय कर सकते हो। तो hosting हम कहाँ से लेने वाले हैं? होस्टिंगर से। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला है, अफिलिएट लिंक है, खरीदोगे मुझे कमीशन मिलेगा, लेकिन आपके पैसे में कोई चेंजेस नहीं होने वाला है। मतलब आपको महंगा नहीं पड़ेगा भाई, जो प्राइस है वही, जो यहाँ पे देख रहे हो वही प्राइस आपको पड़ेगा। तो hosting कैसे सेटअप करना है, इस प्रोसेस को करने के लिए हम आते हैं अपने सिस्टम की तरफ। आप सिस्टम पे जब आओगे तो वीडियो डिस्क्रिप्शन में इस तरीके का लिंक होगा, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद तरीके के पेज पे आ जाएंगे, जो कि इस तरीके का आपको दिखेगा कि लाइक आपका 149 में hosting एक महीने के लिए मिलेगा, free domain, free website migration support भी मिलता है यहाँ पे। देन हम स्टार्ट नाउ पे क्लिक कर देंगे। अब देन स्टार्ट जैसे नाउ पे क्लिक करते हैं तो हमारे सामने आते हैं कई सारे प्लान, जो कि सिंगल वेबसाइट का प्लान है, मल्टीपल वेबसाइट का प्लान है, बिजनेस है, क्लाउड है। सिंगल वेबसाइट में हमें क्या है, डोमेन नहीं मिलेगा, तो इसके लिए हम उसको सिलेक्ट नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पे अगर देखेंगे हमारे पास जो बेस्ट प्लान है वो है ये प्रीमियम, तो हम इसको कंसीडर करते हैं और यहाँ पे चूज प्लान पे हम क्लिक करेंगे। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद देखेंगे लिमिटेड डील ऑफर हमारे पास देखेंगे आ गया है, यहाँ पे चल रहा है। हमें जो है 3 महीने का फ्री मिल सकता है अगर 48 महीने का लेते हैं तो। अगर नहीं लेते हैं तो मैं कहूँगा, रिकमेंड करता हूँ हमेशा 12 महीने से शुरू करिए। जब आपके पास पैसा हो तो देन आप उसे एक्सटेंड कर सकते हैं और आपको लगे कि हाँ ठीक है। तो अब यहाँ पे कूपन भी अप्लाई नहीं करना पड़ेगा। अगर आप लिंक पे क्लिक करते हैं तो आपको कूपन अप्लाई करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली आपको discount मिल जाता है। 2600 रुपये में ही आपको पूरे साल के लिए hosting मिल जाएगी दोस्तों, प्लस डोमेन प्लस एसएसएल, ये सब मिलेगा। अब आपको क्या करना है, कंटिन्यू पे क्लिक करना है। और एक और इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बताता हूँ हमेशा वीडियो में कि 30 दिन का मनी बैक गारंटी मिलता है यहाँ पे, नो क्वेश्चन आस्क वाला सिस्टम है। अगर आपको hosting पसंद नहीं आता 30 दिन के भीतर उसे वापस कर सकते हैं। अगर आपको किसी स्टेप पे लगता है कि मैं नहीं कर पाऊंगा तो देन आप अपने पैसे को रिफंड ले सकते हैं, ठीक है। देन यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ईमेल एड्रेस और पासवर्ड एंटर करना है, ठीक है, अकाउंट क्रिएट करने के लिए। और डायरेक्टली चाहें तो गूगल से भी कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे हम ईमेल एड्रेस एंटर कर देते हैं और यहाँ पे मैं एक पासवर्ड स्ट्रॉन्ग एंटर कर देता हूँ। देन कंटिन्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पे सबसे पहले अपना नाम एंटर करना है और देन यहाँ पे एंटर करना है लास्ट नेम। तो यहाँ पे लास्ट नेम मैं अभी ऐसे ही इंटर कर देता हूँ क्योंकि ऑलरेडी मेरे नाम से बहुत सारे hosting है। कंट्री सेलेक्ट करना है तो जैसे इंडिया हम सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। स्टेट सेलेक्ट करना है, दिल्ली कर लेते हैं, ठीक है। सिटी सेलेक्ट करना है, न्यू दिल्ली कर लेते हैं, ठीक है। स्ट्रीट सेलेक्ट करना है बी एट्टी थ्री, ठीक है। जीप सेलेक्ट करना है one one zero zero nine six. ऐसे कोई भी रैंडम सा मैंने सेलेक्ट कर लिया है क्योंकि टैक्स तो ये फिक्स रहता है दोस्तों, ये टैक्स जो है इतना ही लगेगा और टैक्स हमारा 2300 पे लगा है 425 रुपये, तो उसका प्राइस मिला के जो है 2790 हो गया। अगर ये 2600 होता तो और ज़्यादा लगता, तो 3000 के पार जाता, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं है, टैक्स तो गवर्नमेंट ले रही है अपनी, अपने पास आ रहा है। अब यहाँ पे देखेंगे पेमेंट करने के कई सारे ऑप्शन हैं, जैसे यूपीआई से पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है, कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं, किसी से लाइक आप पेटीएम से पेमेंट कर सकते हैं। तो जैसे हम यहाँ पे कार्ड से पेमेंट करते हैं, क्योंकि मेरे पास कार्ड है, डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड दोनों चलता है, तो दोनों से तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। देन सबमिट पेमेंट पे हम क्लिक करेंगे। अब देखेंगे पे नाउ पे जैसे क्लिक करते हैं तो रिडायरेक्ट होता है बैंक की तरफ, जो यूपीआई करते हैं तब भी। और यहाँ पे सिक्योर एंड कंटिन्यू जो है पेमेंट पे एक बार हम फिर से क्लिक कर देते हैं। तो ओटीपी वेरिफिकेशन का प्रोसेस है वो कंप्लीट करेंगे, किसी भी माध्यम से करेंगे तो आपके बैंक तक जाता है। तो यहाँ ये हमारा ओटीपी हमने एंटर कर दिया, देन कंटिन्यू पे हम क्लिक कर देंगे। थोड़ा सा वेट करना पड़ता है ये प्रोसेस, अब इसे टच मत करिए। देखेंगे ये वेलकम पेज है, यहाँ पे हम आ गए। इसको क्या करना है, हमें जैसे ब्लॉग बना रहे हैं, हम खुद के लिए बना रहे हैं, खुद के लिए सेलेक्ट करेंगे, देन नेक्स्ट, ठीक है। या चाहेंगे सारे स्टेप को ना स्किप भी कर सकते हैं एक साथ। यहाँ पे क्रिएट हम कर रहे हैं, हम लाइक हम माइग्रेट नहीं कर रहे हैं, तो हम क्रिएट ये वेबसाइट पर क्लिक करेंगे, देन नेक्स्ट। अब हम क्या करें, वर्डप्रेस बना रहे हैं। यहाँ पे बहुत सारे लोग गलती कर देते हैं, यहाँ पे होस्टिंगर वेबसाइट बिल्डर का सिलेक्ट कर लेते हैं। देखिए ये ब्लॉग बनाने के लिए नहीं है, हमें सेलेक्ट करना है वर्डप्रेस, तो इसको सेलेक्ट करना है। देन हम यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन पे आ जाएंगे। अब यहाँ पे देखिए जब वर्डप्रेस हम सेलेक्ट करते हैं ना, तो हमें तुरंत ही वर्डप्रेस का लॉगिन डिटेल यहाँ पे देना होता है, तो ये बहुत ज़रूरी है यहाँ पे लॉगिन डिटेल इंटर करना। और देन हम यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन पे हम क्लिक कर देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अब हमें सेलेक्ट करना है कि किस तरीके का हम लाइक प्लेटफॉर्म क्रिएट करना चाहते हैं, ब्लॉग बनाना चाहते हैं या कोई ई कॉम स्टोर या कुछ और। तो यहाँ पे हम ब्लॉग बना रहे हैं तो ब्लॉग को सेलेक्ट करेंगे, देन नेक्स्ट. नेक्स्ट के बाद यहाँ पे देखेंगे कुछ प्री बिल्ट टेम्पलेट्स और प्री बिल्ट चीज़ें मिलती हैं, ठीक है। यहाँ पे हम बिल्ड फ्रॉम स्क्रैच ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब देखेंगे जब हम बिल्ड बिल्ड फ्रॉम स्क्रैच पे क्लिक करते हैं तो हमें कई सारे ऑप्शन मिलते हैं, जैसे जनरेट प्रेस का ऑप्शन है तो हम इसको ही सिलेक्ट कर लेते हैं क्योंकि जनरेट प्रेस ही हम यूज करने वाले हैं। अब यहाँ पे कई सारे प्लगइन्स मिल जाते हैं, तो हम क्या करेंगे, जो भी हमारा प्लगइन है जिसका यूज नहीं है उसको हम हटा देंगे। जैसे ये, ठीक है, ये ये हमें ये चाहिए, हम इस प्लगइन को यहाँ पे रखे रहते हैं डब्ल्यू पी फॉर्म। देन यहाँ पे नेक्स्ट पे हम क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे डोमेन नेम जो मैंने बताया था फ्री डोमेन नेम, वो यहाँ पे क्लेम करने का ऑप्शन है। तो यहाँ पे हम अपना डोमेन नेम इंटर करेंगे और उसको हम क्लेम करेंगे बिल्कुल फ्री में। तो यहाँ पे मैंने अपना डोमेन नेम इंटर कर दिया है। अब देखेंगे नीचे आ रहा है, आप देखेंगे नीचे लिखा है फ्री फॉर वन ईयर, यहाँ पे सामने लिखा हुआ है, इस पर हम क्लिक करेंगे। देन हम नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद हमें लाइक अपना प्राइमरी इंफॉर्मेशन कंट्री सेलेक्ट करना है, जैसे इंडिया से तो इंडिया, ठीक है, पर्सनल, और अगर आप कंपनी है तो आप कंपनी भी सेलेक्ट कर सकते हैं, लाइक आपको अगर बिल जीएसटी ये सब चीज़ें ऐड करना है तो देन हम पर्सनल सेलेक्ट कर फिनिश रजिस्ट्रेशन पे हम क्लिक करेंगे। तो ये हमारा डोमेन का जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो जाता है। तो इसको करना बहुत ही ज़रूरी है डोमेन के लिए। तो डोमेन हमारा फ्री में हो गया, hosting हमने ले लिया, हमारा सेटअप वाला जो काम है अब नेक्स्ट स्टेप में बढ़ गया। तो देखेंगे होस्टिंगर मैंने क्यों चुना, उसका पर्पस यही है क्योंकि यहाँ पे मल्टीपल लोकेशन पे सर्वर मिलते हैं और जितने सर्वर यहाँ पे मिलते हैं बहुत सारी जगह पे तो नहीं मिलते हैं, क्लाउड को अगर छोड़ दें तो नहीं मिलते हैं नॉर्मली hosting में। तो, तो यहाँ पे देखेंगे इंडिया है अभी सिलेक्टेड, जैसे हम ब्राज़ील सेलेक्ट कर सकते हैं, फ्रांस सेलेक्ट कर सकते हैं, जर्मनी सेलेक्ट कर सकते हैं, इंडोनेशिया सेलेक्ट कर सकते हैं, लुथोनिया सेलेक्ट कर, क्या है, लुथेनिया सेलेक्ट कर सकते हैं, यूनाइटेड किंगडम, यूनाइटेड स्टेट और यूनाइटेड स्टेट में दो लोकेशन है। तो जैसे हम यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट एरिजोना सेलेक्ट करते हैं, ये वाला, ठीक है। देन हम क्या करेंगे, नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब हमारा वर्डप्रेस जो है हमने सेलेक्ट कर लिया था, इंस्टॉलिंग, हमें अलग से वर्डप्रेस इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिक इंस्टॉल हो रहा है। इसे मैनेज सर्विसेज में इंक्लूड किया जाता है। ये सब चीज़ें अपने आप होंगी, आपको बस डेटा फीड करना है। अब देखिए लगभग इंस्टॉल हो चुका है, हंड्रेड परसेंट हो चुका है। तो थोड़ा सा वेट करना है, ये रिडायरेक्ट हो रहा है ऑटोमेटिक। तो इस तरीके से हमारा जो पहला फेज है ब्लॉग hosting बाई करने का वो ख़त्म हो गया है। हमने वर्डप्रेस इंस्टॉल कर लिया है hosting बाई करने का, तो ये स्टेप खत्म हो गया है। अब हम नेक्स्ट स्टेप में आते हैं जहाँ पे हम सेटअप करते हैं लाइक अपने ब्लॉग को, वहाँ पे जो रिक्वायर्ड प्लगइन है उनको इंस्टॉल करते हैं, जो पेजेस हैं उनको क्रिएट करते हैं, जो स्ट्रक्चर है ब्लॉग का उसको सेटअप करते हैं, थीम इंस्टॉल करते हैं, ये सब चीज़ें। तो उसको हम एक बार देख लेते हैं। तो सिस्टम पे ही है हम, तो हम क्या करेंगे, जो भी हमारे Domain नेम है उसके आगे हम स्लैश लगाएंगे और लिखेंगे डब्ल्यू पी एडमिन। इससे हम क्या करते हैं, अब हमें Hostinger की ज़रूरत नहीं है, हम hosting में बार बार लॉगिन नहीं करेंगे, हम डायरेक्टली वर्डप्रेस में लॉगिन करेंगे। वर्डप्रेस में हमें काम है, हमें कस्टमाइजेशन वर्डप्रेस में करना है तो वहाँ लॉगिन करेंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो हमने दिया है ये लिखेंगे डब्ल्यू पी स्लैश एडमिन। तो, तो देखेंगे इस तरीके से हमारा लॉगिन हो जाएगा। जैसे ही लॉगिन होगा हमारा कुछ इस तरीके से इंटरफेस दिखेगा। अब हम सबसे पहले सेटिंग में आते हैं, देन आते हैं परमालिंक में। मीडिया मतलब जो आप फोटो वीडियो अपलोड करोगे वो सब चीज़ें। परमालिंक में अभी देखिए वर्डप्रेस ने डिमांड को देखते हुए ना post name permalink by default कर दिया है। मतलब अब इसमें आ, ऐसा है कि पोस्ट नेम परमालिंक ही हमेशा रहेगा, तो ये फ़ायदा हो गया है। अभी हमें परमालिंक में साथ कुछ नहीं करना है। अब आते हैं हमारे प्लगइन ऑप्शन में, इंस्टॉल प्लगइन पे जाएंगे। कुछ प्लगइन ऑलरेडी इंस्टॉल हैं, जैसे Hostinger easy on board, Hostinger tools, light speed cache, तो ये दोनों हम इंस्टॉल कर अनइंस्टॉल कर देते हैं। Hostinger टूल्स का हमें नहीं ज़रूरत है, Hostinger ऑन बोर्ड का हमें ज़रूरत नहीं है। लाइट स्पीड एक कैशिंग प्लगइन है तो इसको रहने देते हैं। डब्ल्यू पी फॉर्म, हमें फॉर्म बनाना है, अब ये हमें रहने देते हैं। तो जैसे यहाँ पे जाएंगे, ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे अलग अलग तरीके के फॉर्म दिए होते हैं। डब्ल्यू पी फॉर्म के थ्रू हम उन फॉर्म को बना सकते हैं और उनको हम लगा सकते हैं अपने ब्लॉग में, ताकि लोग उससे कांटेक्ट कर सकें और वहाँ से हम डेटा ले सकते हैं। जैसे अब ये व्यू डेमो करना है, इस तरीके का फॉर्म मैं आपको दिखा देता हूँ। देखेंगे ये इस तरीके का टेम्पलेट है, name, email ID, phone number, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, जैसे इस फॉर्म को यूज करना हो तो इस पे यूज पे हम क्लिक करेंगे।
यूज पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे फॉर्म का नाम, सॉरी फॉर्म का नाम हम अलग रख देते हैं, लीड फॉर्म। यहाँ पे जैसे इसका नाम लिखते हैं लीड फॉर्म। जो भी आपको ट्रैकिंग का डिस्क्रिप्शन ऐड करना हो वो यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं, ठीक है। ये फॉर्म हो गया। देन यहाँ पे डायरेक्टली सेव पे हम क्लिक कर देंगे। सेव पे क्लिक करने के बाद बैक आ जाते हैं, ठीक है। ये हमारा फॉर्म हो गया लीड फॉर्म, और ये उसका शॉर्ट कोड हो गया जिसको हम कहीं भी एम्बेड कर सकते हैं। तो ये इस तरीके से फॉर्म बना सकते हैं। अब हमें एक और प्लगइन अभी इनिशियल में चाहिए, योस्ट SEO। हम यहाँ पे रैंक मैथ नहीं यूज करने वाले हैं, योस्ट SEO का यूज करने वाले हैं, ठीक है। तो उसको इंस्टॉल करना है, एक्टिवेट कर देना है, ठीक है। और यहाँ पे प्रीमियम तो हमारे पास है नहीं, तो यहाँ पे कुछ करेंगे नहीं, कंटिन्यू सेटअप कर लेते हैं इसको। कुछ करना नहीं है, नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है। ऑर्गेनाइजेशन या फिर पर्सन जो भी कर सकते हैं, ऑर्गेनाइजेशन, वेबसाइट का नाम आप इंटर कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे सोशल मीडिया प्रोफाइल है नहीं तो उसको छोड़ देते हैं अभी, सेव एंड कंटिन्यू। यहाँ पे पर्सन वाला डिटेल हम ऐड नहीं करेंगे अभी, और देन एंड फिनिश हो जाएगा। तो ये हमारा जो है योस्ट SEO प्लगइन हमारा सेटअप डन हो गया, ठीक है। ओके, गो टू डैशबोर्ड कर देंगे। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे आएंगे, प्लगइन देखेंगे, जीपी प्रीमियम अपडेट मांग रहा है तो इसको अपडेट कर देंगे। प्लगइन का काम हमारा हो गया है। अब हम आएंगे पेजेस ऐड करेंगे, जैसे privacy policy, terms and condition, about us, ये सब पेजेस होते हैं जो कि बेसिक पेजेस होते हैं, इनको ऐड करेंगे। तो इनको ऐड करने के लिए हम क्या करते हैं, सिंपल सा जाएंगे कहाँ पे, पेजेस में देखेंगे ये पेजेस है, देन ऑल पेजेस। यहाँ पे बाय डिफॉल्ट एक पेज दिया होगा प्राइवेसी पॉलिसी का, इसको देख लेंगे इस तरह से, इसको एडिट भी कर सकते हैं और अगर इसको चाहें तो डायरेक्टली इसको बेसिक होता है प्राइवेसी पॉलिसी, इसको पब्लिश कर देंगे ऐसे, ठीक है। या फिर हम चाहें तो इसको जनरेट भी कर सकते हैं। और इसके लिए कुछ अलग से कुछ नहीं करना है, चैट जीपीटी पे जाना है भाई। देखो दिखा देता हूँ कैसे चैट जीपीटी से जनरेट। मैं चैट जीपीटी से ही privacy policy, terms and condition ये सब यहीं से बनाता हूँ। अबाउट अस भी कई सारे का तो यहीं से लिख लेता हूँ। तो यहाँ पे लिखता हूँ create privacy policy policy page for, अब जो भी वेबसाइट है उसका नाम लिख देंगे, फॉर मोबाइल, ठीक है। और यहाँ पे हम इंटर कर देंगे। अब देखेंगे ये खुद बना देगा, ठीक है। देखिए ये खुद बना रहा है भाई, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। हम इसको जस्ट कॉपी और पेस्ट करेंगे और कुछ नहीं करेंगे। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, इसको कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। कॉपी करने के बाद यहाँ पे आएंगे, और यहाँ पे हम सॉरी, और यहाँ पे हम कर देंगे पेस्ट, ठीक है। हमने पेस्ट कर दिया, इसको कर देते हैं नॉर्मल पैराग्राफ। अब हम क्या करेंगे, इसको पब्लिश पे क्लिक करके पब्लिश कर देंगे। तो ये प्राइवेसी पॉलिसी हमारा पब्लिश हो गया। अब नेक्स्ट पेज आएंगे, हम क्रिएट करेंगे टर्म्स एंड कंडीशन का। टर्म्स एंड कंडीशन बहुत ज़रूरी है। अब देखेंगे ये ऑटोमेटिक टर्म्स एंड कंडीशन बना देगा, क्योंकि एक हमने हमारे पास हिस्ट्री है, हमने उसी से रिलेटेड प्राइवेसी पॉलिसी बनाया है, उसी से रिलेटेड ये टर्म्स एंड कंडीशन बना देगा। टर्म्स एंड कंडीशन स्पेलिंग सही है ना, हाँ सही है। देन पब्लिश पे हम क्लिक कर देंगे। ये हमारा टर्म्स एंड कंडीशन का पेज हो गया। अबाउट अस का भी पेज बना लेते हैं भाई। अब हम क्या करेंगे, इसको भी कॉपी करते हैं और इसको भी यहाँ पे इंटर कर देंगे, ठीक है। और देन यहाँ पे पब्लिश पे हम क्लिक कर देंगे। पब्लिश हो गया। एक और पेज बचा है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है, कॉन्टैक्ट अस। कॉन्टैक्ट अस, तो इसके लिए हम क्या करेंगे ना, इसको ना सेव करते हैं और इसके लिए दो काम करना है हमें। एलिमेंटर से इसको डिजाइन करना, तो एलिमेंटर पे क्लिक करेंगे, एडिट विथ एलिमेंटर पे हमने फॉर्म बनाया है, आपको पता होगा, फॉर्म मैंने बताया था, फॉर्म बन जाता है। यहाँ पे इसका शॉर्ट कोड कॉपी कर लेंगे, देन यहाँ पे क्लिक पे क्लिक करेंगे। अब देखेंगे ये स्ट्रक्चर्ड वाला हो गया, ये आसान होता है डिजाइन करने में। अब यहाँ पे हम जैसे एक स्ट्रक्चर लेते हैं, ठीक है, और हम यहाँ पे फिर क्या करेंगे, एक जैसे तीन कॉलम स्ट्रक्चर लेते हैं और यहाँ पे इसको इस तरह से कर देते हैं, ठीक है, थोड़ा सा। और यहाँ पे हम सर्च करेंगे, यहाँ से साइड में आपको सारे विड्थ मिलते हैं। यहाँ पे डिजाइनिंग के समय मैं डिटेल में बताऊंगा। तो यहाँ पे जो यहाँ पे जो कॉलम लिया है, यहाँ पे जैसे टेक्स्ट कोई हम ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे तो टेक्स्ट आ जाएगा। सेम इसी तरह जैसे टेक्स्ट को हम यहाँ पे कुछ भी जो भी लिखना चाहें वो लिख सकते हैं, हेडिंग जो सेलेक्ट करना चाहें वो सेलेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे कॉन्टैक्ट अस मैं लिख रहा हूँ, कॉन्टैक्ट अस, और यहाँ पे हेडिंग मैं एच वन कर देना हूँ क्योंकि ये पहला है। और देन स्टाइल में जाके हम इसको अलाइन कर सकते हैं, इसका फॉन्ट स्टाइल चेंज कर सकते हैं, जो भी कुछ करना चाहें वो कर सकते हैं। देन यहाँ पे हम जो है सेंटर कॉलम में हम क्या करेंगे, हमने शॉर्ट कोड हमारे फॉर्म का है तो शॉर्ट कोड हम सर्च करेंगे। यहाँ पे शॉर्ट कोड, शॉर्ट कोड आ गया ऑप्शन, इसको यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है और यहाँ पे हमारा जो शॉर्ट कोड कॉपी किया है उसको इंटर कर लेना। देखेंगे जैसे इंटर करेंगे, देखेंगे ये फॉर्म हमारा आ जाएगा। देन हम पब्लिश पे क्लिक कर देंगे। पब्लिश पे क्लिक करने के बाद देखेंगे, व्यू करेंगे, देखेंगे ये फॉर्म वाला पेज आ गया। इसको और भी कस्टमाइज डिजाइन कर सकते हैं, वो हम नेक्स्ट स्टेप में डिजाइनिंग के प्रोसेस में जानेंगे, बात करेंगे, ठीक है। तो ये हमारे सारे रिक्वायर्ड पेजेस हमने क्रिएट कर लिए हैं, जो भी हमारी ज़रूरत है, चार पेजेस। अब हमें एक और काम करना है, हमें जाना है कैटेगरी क्रिएट करना है। कैटेगरी जो भी लाइक है जो आप बताने वाले हो उसमें क्या क्या कंसीडर करोगे अपने नीच में, उसके बारे में। तो जैसे कि कैटेगरी क्रिएट करने के लिए हमें क्या करना होता है, पोस्ट में जाना होता है। पोस्ट में देन कैटेगरी का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे क्लिक करना होता है। यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट एक कैटेगरी दी होती है जिसको हम लाइक एडिट कर सकते हैं, डिलीट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। जैसे अन कैटेगरी है, ठीक है, इसको कुछ भी दे सकते हैं, जैसे नाम मान लीजिए इसको आप अगर चाहें तो ब्लॉग दे सकते हैं, ठीक है, इसको ब्लॉक कर देते हैं, मतलब अगर कोई पोस्ट ऐसा है जो कि इस किसी कैटेगरी से रिलेटेड नहीं है तो ब्लॉग में चला जाएगा, ठीक है। अनकैटेगरी थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता। और फिर हम बैक आ जाएंगे कैटेगरी में, अब नया कैटेगरी क्रिएट करेंगे। तो आपको ये बना के रख लेना है पहले से, जो आपकी कैटेगरी हो। तो हमने पहले से ही बना के रख लिया है, तो देखेंगे यहाँ पे पहले से ही मैंने बना के रख लिया है मोल्ड रिमूवल, ठीक है। यहाँ पे मोल्ड रिमूवल करेंगे और यहाँ पे इसको हम ऐड न्यू कैटेगरी कर देंगे। तो जैसे करेंगे देखेंगे ऐड हो जाएगा। फिर हम दूसरा हमने कैटेगरी लिया है ब्लैक मोल्ड रिमूवल, इसको यहाँ पे करते हैं और देन यहाँ पे ऐड हो जाएगा। देन तीसरा जो हमने लिया है वाटर डैमेज मोल्ड रिमूवल, इसको भी हम सेम इसी तरह से करेंगे और यहाँ पे हमारी कैटेगरी ये सब बन के रेडी हो जाएगी। कैटेगरी बन गया। अब नेक्स्ट स्टेप में मेनू बनाना होता है। कैटेगरी से पहले मेनू बनाएंगे तो प्रॉब्लम होगी, बट कैटेगरी के बाद जब मेनू बनाएंगे तो आपको दिक्कत नहीं होगा कोई भी। तो हम क्या करते हैं, सिंपल से जाते हैं अपीयरेंस में, यहाँ से मेनू क्रिएट होता है। अपीयरेंस में जाने के बाद देखेंगे मेनू का ऑप्शन ही मिलता है, यहाँ पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखेंगे कोई भी मेनू अभी नहीं है, हमें मेनू क्रिएट करना है। तो यहाँ पे हम देंगे मेनू का नाम मेन्यू, या इसको कर देंगे मेन मेन्यू, ठीक है। और देन यहाँ पे हम क्या करेंगे, अब यहाँ पे इसको प्राइमरी मेन्यू कर देंगे और देन क्रिएट मेन्यू पे क्लिक करेंगे। ये है हमारा मेन्यू हो गया क्रिएट, ठीक है। अब क्रिएट होने के बाद अब हम इसमें आइटम ऐड करेंगे। तो आइटम कहाँ से मिलेगा, कैटेगरी जो हमने बनाया वहाँ से मिलेगा। तो यहाँ पे कैटेगरीज के नीचे ऑप्शन यहाँ पे आना है, व्यू ऑल पे क्लिक करना है, जो भी कैटेगरीज हैं इनको ऐड करना है। तो जैसे मोल्ड रिमूवल, ब्लैक मोल्ड और ये ये तीनों कैटेगरी हैं, इनको हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। जैसे ऐड करके सेव करेंगे तो ये हमारे जो है ऐड हो गए हमारे मेन मेन्यू में। अब मैं आपको ब्लॉग दिखाऊंगा थोड़ा सा एक बार। अब एक और मेनू क्रिएट करते हैं जो कि सब मेन्यू होगा। तो यहाँ पे मेनू का नाम देते हैं फुटर मेन्यू, और यहाँ पे हम कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट नहीं करेंगे। देन यहाँ पे क्रिएट मेन्यू पे क्लिक करेंगे, क्रिएट हो गया मेनू। अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे, क्या ऐड करेंगे, पेजेस, जैसे about us, contact us, privacy policy, ये सब पेजेस। तो यहाँ पे about us, privacy policy, contact us, terms and condition, ये चारों पेजेस को हम इसमें ऐड कर लेंगे। देन सेव मेनू में ऐड कर देंगे। अब हम क्या करते हैं नेक्स्ट स्टेप में, जो फुटर मेनू है इसको फुटर में लगाने का सिंपल सा तरीका है। बहुत सारे लोग बहुत सारे लोग परेशान हो जाते हैं, नहीं लगा पाते हैं। हमें क्या करना है, हमें आना है अपने विजेट्स में। यहाँ पे अपीयरेंस में ही मेनू के ऊपर विजेट्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे ये सारे विजेट्स हैं जो कि आपके लेफ्ट राइट स्लाइड में दिखते रहते हैं। तो जैसे यहाँ पे देखेंगे हेडर का है, लेफ्ट का है, राइट का है, ठीक है, फुटर का है। यहाँ पे नीचे आएंगे फुटर बार आपको मिलेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहीं पे आपको ऐड करना है। तो यहाँ पे हम सर्च करेंगे क्या, मेन्यू सर्च करेंगे, तो यहाँ पे नेविगेशन मेन्यू मिलेगा, यहाँ पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो हमने कैटेगरी बनाया देखेंगे फुटर मेन्यू और मेन मेन्यू, तो हमें फुटर वाले सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे अपडेट कर देना है।
अपडेट करने के बाद यहाँ पे आएंगे, रिफ्रेश करेंगे हम एक बार फिर से, तो देखेंगे नीचे सारे मेन्यू यहाँ पे क्रिएट हो गए हैं। तो ये हमारा बेसिक काम हो गया, हमने जो है अंदर के सारे काम कर लिए। अब बाहर का डिज़ाइन हमें सही करना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सिंपल से जाएंगे अपने ब्लॉग पे। ब्लॉग पे जाने के बाद हम यहाँ पे आएंगे अपीयरेंस में। अपीयरेंस में आने के बाद यहाँ पे कस्टमाइज ऑप्शन आएगा, यहाँ पे आएंगे। कस्टमाइज ऑप्शन में आने के बाद सबसे पहला जो ऑप्शन आता है साइट आइडेंटिटी का, मतलब साइट के की पहचान कैसे होगी। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, साइट टाइटल होता है, इसको आप चाहें तो हाइड कर सकते हैं, हाइड हो गया। अब यहाँ पे लोगो, ज़्यादातर लोग लोगो इस्तेमाल करते हैं, आप साइट टाइटल को टेक्स्ट में भी इस्तेमाल कर सकते हो, बट मैं रिकमेंड करूँगा लोगो यूज करो। तो यहाँ पे लोगो पे जाएंगे, हमारा लोगो ये है, हम इसको सेलेक्ट करेंगे, देन हम इसको यहाँ पे ऐड कर देंगे। ठीक है, ये हमारा लोगो हो गया। अब लोगो का साइज हम जो है कम ज़्यादा कर सकते हैं, देखेंगे कम ज़्यादा हम यहाँ पे साइज कर सकते हैं। अब हमें साइट आइकन ऐड करना है। साइट आइकन ऐड करने के लिए मैं लोगो में से ही साइट आइकन ऐड करने वाला हूँ। तो जैसे लोगो का हमारा है, ये मैं साइट आइकन में डालूंगा। तो साइट आइकन फेविकॉन जिसको बोलते हैं, इसको आप जनरेट भी कर सकते हैं इसको। तो यहाँ पे इसको मैं अभी करंट टाइम के लिए इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, ये देखेंगे यहाँ पे ये आ गया है। ठीक है, और यहाँ पे मैं इसको रिकमेंड करूँगा पीएनजी आप मतलब जिसका बैकग्राउंड ना हो उसको इस्तेमाल करें। ये होने के बाद अब देखेंगे इसको अगर चाहें तो एडिट कर सकते हैं। देखेंगे एडिट में हम क्लिक करेंगे और हम फुटर क्रेडिट को एडिट कर देंगे। तो यहाँ पे जैसे कॉपीराइट है, ऑल रिजर्व राइट्स, ठीक है, कंट्रोल। अब ईयर के लिए हम क्या करेंगे, ये वाला कॉपी कर लेंगे। जैसे अगर मैनुअल लिखते हैं तो हर साल चेंज करना पड़ेगा, ये हमें चेंज नहीं करना पड़ेगा। ठीक है, ठीक है, अब यहाँ पे हम लिख देते हैं, ठीक है, ऐसा हमने कर लिया है। ठीक है, ये बन गया है। अब यहाँ पे हम बैक आ जाएंगे, जो भी चेंजेस किए हैं उसको चेंज करके पब्लिश कर दीजिए। अगर आप बैक जाते हो, एकदम बाहर आ जाते हो तो वो चेंजेस हट जाएंगे, तो पब्लिश करना बहुत ज़रूरी है। देन हम आते हैं बैक फिर से। अब यहाँ पे देखेंगे कलर है, कलर हम हर एक चीज़ का कलर चेंज कर सकते हैं, जैसे कि अपने हेडर का, फुटर का, सबका। तो यहाँ पे जैसे टॉप बार है, ठीक है, बॉडी है, ठीक है, हेडर है। तो जैसे हेडर का भी कलर वाइट है, तो इसको अगर आप चाहें और भी कलर देखेंगे दे सकते हैं। तो जैसे सपोज हम चाहते हैं इसका कलर कुछ और हो, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सिंपल सा यहाँ पे जैसे इसको आप देखेंगे ये कलर बिल्कुल मैच हो गया, तो ये कलर हमने सेलेक्ट कर लिया है। अब इस कलर कोड को हम क्या करेंगे, कॉपी कर लेंगे। इस कलर कोड को हमने कर लिया है कॉपी। अब हम यहाँ पे आएंगे प्राइमरी नेविगेशन में, देखेंगे वाइट दिख रहा है ना, उसका भी हम कलर यहाँ से चेंज कर देंगे, ये चेंज हो गया। तो इस तरह से हम कलर चेंज कर सकते हैं, लिंक का कलर हो, फॉर्म का कलर हो, बटन का कलर हो, कुछ भी जो हो जो हम चाहें वहाँ से चेंज कर सकते हैं, हमारे ऊपर है, ठीक है। अब इसके बाद हम आते हैं नीचे, ठीक है। नीचे आने के बाद यहाँ पे टाइपोग्राफी का ऑप्शन है। टाइपोग्राफी मतलब फॉन्ट, फॉन्ट को हम मैनेज कर सकते हैं, फॉन्ट को हम चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से, जो भी हम फॉन्ट चाहें वो लगा सकते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे अलग-अलग तरीके के फॉन्ट होते हैं, जैसे मैं आपको दिखाऊं, जैसे फॉन्ट नेम आप जानते होंगे, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे अलग-अलग तरीके के आपको ऐसे फॉन्ट दिख रहे हैं। तो इसी तरीके के फॉन्ट उसमें भी होते हैं, जैसे सपोज तो फॉन्ट के लिए सबसे पहले यहाँ पे एक बाय डिफ़ॉल्ट फॉन्ट दिया होता है, ठीक है। क्या करना है, हमें ऐड करना है, हमें अपना फॉन्ट अगर ऐड करना है तो इसके लिए हम यहाँ पे जैसे सर्च करते हैं जॉर्जिया, एक फॉन्ट है, काफ़ी फेमस फॉन्ट है, इसको हम ऐड करते हैं तो ये जॉर्जिया फॉन्ट हो जाएगा। और भी फॉन्ट अगर हम चाहें ऐड कर सकते हैं, मल्टीपल फॉन्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं अलग-अलग जगह पे अलग-अलग तरीके से। देन यहाँ पे आते हैं टाइपोग्राफी में। टाइपोग्राफी में जब क्लिक करते हैं तो सेक्शन दिखाई देता है कि मतलब किस सेक्शन पे किस तरह से फॉन्ट को इस्तेमाल करना चाहते हैं। तो जैसे हम यहाँ पे जाते हैं, सबसे पहले प्राइमरी नेविगेशन देखेंगे, प्राइमरी नेविगेशन इसे कहते हैं। अब इसमें जो फॉन्ट है हम क्या करते हैं, जॉर्जिया करते हैं, ठीक है। हमने फॉन्ट को जॉर्जिया कर लिया है। हम इसके जो वेट है हम इसको करते हैं बोल्ड। अब देखेंगे ये बोल्ड हो जाएगा। हम चाहते हैं इसका जो फॉन्ट हो अपर केस में हो, तो यहाँ पे अपर केस हम करेंगे तो ये सारे फॉन्ट अपर केस में हो जाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है फॉन्ट को अलग-अलग तरीके से चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप चाहें तो और भी सिस्टम का जो डिफ़ॉल्ट फॉन्ट स्टाइल है उसको यूज कर सकते हैं, इनहेरिट जो एक दिया है फॉन्ट उसको यूज कर सकते हैं, ये आपके ऊपर है टोटल। तो यहाँ पे जैसे हमने जॉर्जिया सेलेक्ट किया तो जॉर्जिया यहाँ पे आपको फॉन्ट देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे ये सेलेक्ट करने के बाद, आप फॉन्ट सेलेक्ट करने के बाद, ठीक है, आप अंदर के जो हेडिंग है उनके भी फॉन्ट सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे यहाँ पे बॉडी का फॉन्ट जो है हम सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे जॉर्जिया हम सेलेक्ट कर सकते हैं, तो देखेंगे बॉडी के फॉन्ट जॉर्जिया हो गए, ठीक है। इसी तरह अगर हम जाएं नीचे हेडिंग के फॉन्ट हम चाहें, जैसे यहाँ पे आते हैं नीचे तो एच वन हेडिंग है, इसका फॉन्ट हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं जॉर्जिया, तो जॉर्जिया हो जाएगा, ठीक है। और फिर यहाँ पे एच टू हेडिंग जैसे है, ठीक है, एच टू हेडिंग है, इसका फॉन्ट हम चाहें सेलेक्ट कर सकते हैं, तो ये भी जॉर्जिया हो जाएगा। इस तरह एच थ्री हेडिंग है उसको भी हम सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मतलब जितने भी जो भी सेगमेंट इसमें यूज होते हैं ना, उनका जा जाके आप फॉन्ट स्टाइल सेलेक्ट कर सकते हो, उनको चेंज कर सकते हो अपने हिसाब से, ठीक है। ये करने के बाद आपको आ जाना है बैक, ये फॉन्ट का हो गया। अब एक और बहुत ही चीज़ मुझे इंपॉर्टेंट लगती है, जैसे ये ना हर लिंक पे जब ये अंडरलाइन लगा रहता है तो अच्छा नहीं लगता। ऑलरेडी हम कलर दूसरा यूज कर रहे हैं और उसमें अंडरलाइन रहे ना तो बहुत ही चीज़ें ख़राब लगती हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना है, सिंपल सा जनरल में जाना है। यहाँ पे जनरल में जाने के बाद यहाँ पे ना देखेंगे अंडरलाइन लिंक का ऑप्शन होगा, इसको ऑलवेज नहीं नेवर कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पे नेवर नहीं, अब देखेंगे थोड़ा सा अच्छा लग रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने चीज़ों को कर सकते हो और यहाँ पे अंडरलाइन और हटा सकते हो। देन यहाँ पे आपको क्या कर देना है, पब्लिश, ठीक है।
तो इस तरीके से आपका ब्लॉग अब देखेंगे, ये ब्लॉग अभी पहले था और अब देखिए ये ब्लॉग अब है। हमने पूरा चीज़ें बदल दी हैं, कितनी अच्छी लग रही हैं चीज़ें, ठीक है। तो ये ब्लॉग हमारा रेडी हो जाता है। अब हमें ज़रूरत है क्या सेटअप करने की, सेटअप करने की ज़रूरत है सर्च कंसोल सेटअप करने की ज़रूरत है, गूगल एनालिटिक्स सेटअप करने की ज़रूरत है। तो ये सारे सेटअप करने के लिए हमें क्या करना है, सिंपल सा देखिए, बहुत सारे लोग प्लगइन इस्तेमाल करते हैं, बहुत सारे लोग डायरेक्टली इस्तेमाल करते हैं। तो डायरेक्टली का मैं बताता हूँ, प्रोसेस बहुत आसान है, कोई बड़ा नहीं है। हमें अपने ब्लॉग में लॉगिन करने के बाद अपीयरेंस में आना है, थीम अपीयरेंस में आने के बाद थीम फाइल एडिटर में जाना है। पहली बार ओपन करेंगे तो आई इस तरह से दिखेगा। आप आई अंडरस्टैंड पे क्लिक कर देना है। आपको बस एक जगह जाना है, हेडर पे। अगर ये आसान नहीं लग रहा है तो एक प्लगइन आता है हेडर एंड फुटर का, उस प्लगइन का भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे हेडर ऑप्शन पे हम क्लिक करते हैं, या फिर मैं आपको वो प्लगइन के थ्रू बताता हूँ ताकि वो लाइक ग्लोबली हो, अगर आप डिजाइनिंग करते हैं तब भी कोई इम्पैक्ट ना पड़े। तो ये प्लगइन का नाम है क्या, हेडर एंड फुटर। तो यहाँ पे code W P header and footer, ये शायद प्लगइन का नाम है, मुझे क्लियर नहीं है, एक बार मैं देख लेता हूँ, या फिर हेडर एंड फुटर डाल देता हूँ इस प्लगइन का नाम, मैं भूल गया हूँ क्या। हाँ, डब्ल्यू पी कोड जो है प्लगइन है, ये हेडर एंड फुटर, इसको इंस्टॉल कर लेना है। ये प्लगइन के थ्रू हम लाइक ग्लोबली अपने हेडर एंड फुटर को इंसर्ट कर सकते हैं। तो देखेंगे ये प्लगइन हमने इंस्टॉल कर लिया है, इस तरीके का यहाँ पे नीचे बन जाएगा। तो देखेंगे यहाँ पे ऐड हेडर एंड फुटर का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। आप देखेंगे यहाँ हेडर है, बॉडी है, फुटर है, मतलब कहीं पे भी हम कुछ भी इंसर्ट कर सकते हैं, ऐड कोड भी इंसर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे जाएंगे। अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले हमें तो चाहिए वो एनालिटिक्स। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, गूगल एनालिटिक्स ऐसे सर्च करेंगे, ओपन करेंगे, साइन इन पे क्लिक करेंगे, न्यू अकाउंट पे आ जाएंगे इस तरह से। अब हम अकाउंट का नाम देंगे, जैसे सॉरी अकाउंट का नाम देंगे, तो देखेंगे अकाउंट का नाम हमने दे दिया यहाँ पे। देन यहाँ पे अगर आप चाहें तो ऑप्शन को इनेबल कर सकते हैं, बाय डिफ़ॉल्ट ही रहने दें। यहाँ पे करें। अब प्रॉपर्टी का नाम भी सेम हम रख देंगे, प्रॉपर्टी का नाम अलग देने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे बहुत ज़रूरी है, रिपोर्ट जिस तरह से चाहते हैं आप उसी तरीके का यहाँ पे टाइम जोन और लोकेशन सेलेक्ट करें। तो जैसे मैं यूएस का चाहता हूँ तो यहाँ पे हम यूनाइटेड स्टेट हम डालेंगे और उसका टाइम जोन सेलेक्ट करते हैं। देन यहाँ पे करेंसी जो है यूएसडी रहेगा, यूनाइटेड स्टेट या US dollar, sorry US dollar, यहाँ पे इसको सेलेक्ट करेंगे। देन नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे कंपनी साइज छोटा हम सेलेक्ट कर लेते हैं, भाई कोई बड़ी कंपनी है ही नहीं, हम अकेले हैं। और यहाँ पे अदर एक्टिविटी, देन नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। क्या क्या चाहिए, जैसे लीड चाहिए, सेल्स चाहिए, Traffic एंगेजमेंट आप चेक करना चाहते हैं, जो चेक करना चाहते हैं उसको करें ताकि रिपोर्ट आपका सही से फनल बना सके, सही से डेटा दिख सके। क्रिएट पे हम क्लिक कर देंगे। यहाँ पे हम सेलेक्ट करते हैं यूनाइटेड स्टेट, और यहाँ पे अग्री एक्सेप्ट, जो लोकेशन है आपका उसी हिसाब से आप सेलेक्ट करोगे। देन यहाँ पे वेब हमारा है तो हम वेबसाइट का यूआरएल इंटर करेंगे जो कि हमारा यहाँ पे है, और कॉपी करते हैं और देन यहाँ पे हम इंटर कर देंगे रिमूवल करके, ठीक है। ये कर दिया और यहाँ पे क्रिएट नाउ पे हम क्लिक कर देंगे। देन नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। ये कोड है जो कि हमें हेडर में डालना है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इस कोड को कॉपी कर लेंगे। देखेंगे यहाँ पे लिखा है हेड में आपको ऐड करना है। हेडर एंड फुटर वाले प्लगइन में आ जाएंगे वहाँ पे और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे इस तरीके से, इसको सेव कर देंगे। सेव करने के बाद यहाँ पे एक बार हम क्या करते हैं, ये क्लियर कर लेते हैं कैसे को, ठीक है। और यहाँ पे अब यहाँ पे देखेंगे नीचे ना, ठीक है, यहाँ पे देखेंगे टेस्ट इंस्टॉलेशन का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करेंगे। टेस्ट कर लेना जरूरी है कि इंस्टॉल हुआ कि नहीं। देखो डिटेक्टेड ऑन वेबसाइट आ गया ना, इंस्टॉल हो गया, कंफर्म, ठीक है। अब ये हमारा डन हो गया है। अब हमें इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अब जब Traffic आएगा तो रिपोर्ट देखने की ज़रूरत है। देन आता है सेकंड ऑप्शन सर्च कंसोल का। सर्च कंसोल, तो गूगल का सर्च कंसोल है तो इसको इंस्टॉल करेंगे। तो यहाँ पे क्लिक करते हैं, स्टार्ट नाउ पे क्लिक करेंगे तो हम यहाँ पे ऐड करेंगे दूसरी प्रॉपर्टी। तो यहाँ पे कॉपी करेंगे यूआरएल और यहाँ पे इंटर कर देंगे। ये डोमेन भी कर सकते हैं और ये भी कर सकते हैं, तो ये आसान होता है सबसे। सिंगल यूआरएल है, मल्टीपल अगर लाइक सब डोमेन बना रहे हैं तो वो ज़रूरी है। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, ऑटो वेरीफाइड हो गया है क्योंकि एनालिटिक्स हमने अकाउंट क्रिएट किया है तो ऑटो वेरीफाइड हो जाता है। ऑटो वेरीफाइड हो गया, डन, ठीक है। अब हम यहाँ पे आएंगे, साइट मैप सबमिट करेंगे। तो साइट मैप जब हम SEO प्लगइन इंस्टॉल करते हैं ऑटोमेटिक जनरेट हो जाता है, क्रिएट हो जाता है। तो यहाँ पे slash site map dot X M L हमें लिखना है बस, केवल एक्स एम एल, ठीक है। ये हमारा साइट मैप देखने लगा। अभी कोई कंटेंट है नहीं तो साइट मैप में क्या फ़ायदा है। तो इसको हम करेंगे, क्या करेंगे, यहाँ पे साइट मैप में हम सबमिट कर देंगे। ये देखेंगे साइट मैप हो गया और यहाँ पे हम इसको सबमिट कर देते हैं। जब कंटेंट लिखेंगे तो इंडेक्सिंग होगा। अभी तो कुड नॉट फेच इस तरह का दिखाएगा, ठीक है, कुड नॉट फेच ही आ रहा है। देखो तो ये हमारा ब्लॉग का आ, हमने क्या कर लिया, हमने प्लगइन इंस्टॉल कर लिया, थीम इंस्टॉल कर लिया, थीम कस्टमाइज कर लिया हमने, ठीक है। और हमने लाइक सर्च कंसोल इंस्टॉल कर लिया, ये सब चीज़ें कर लिया। अब बारी आती है कंटेंट की। तो ऑलरेडी हमारे पास लाइक एक कीवर्ड है, हमें कंटेंट लिखना है। तो कंटेंट लिखने के लिए सिंपल सा फंडा है भाई, कंटेंट मैं लिख के भी दिखा देता हूँ, क्या करूँ भाई, लिखना ही पड़ता है। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक कंटेंट बनाता हूँ और फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो किसके लिए कंटेंट पब्लिश करने के लिए आपको सिंपल सा क्या करना है, लॉगिन करना है, ऐड न्यू पे जाना है, यहाँ पे पोस्ट में ऐड न्यू पोस्ट यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे ऐड न्यू टाइटल पे आप क्लिक करके पोस्ट को ऐड कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो भी हमारा कंटेंट है उसमें से सेलेक्ट करेंगे।
तो हमने अपना टॉपिक चुना है आज का कैन मोल्ड रिमूवल। चूँकि हमने सारा टॉपिक वॉपिक बना लिया तो हमें बनाने की जरूरत नहीं है। Can mould removal be covered be covered by insurance, ठीक है। अब हम एक बार इसको देख लेते हैं भाई सही है कि नहीं, ठीक है। तो अभी मैं क्या करता हूँ ना, बना लेता हूँ कंटेंट इस तरीके से। कंटेंट आप बना सकते हैं, इसके लिए आपके पास ऑप्शन है। तो ये आपका सेल्फ चेक है कि कैसे आप कंटेंट लिखते हो, क्योंकि कंटेंट लिखना ज़रूरी है। तो यहाँ पे मैं कुछ कंटेंट लिख रहा हूँ, चूँकि मैं राइटर हायर करने वाला हूँ, मैं खुद से नहीं लिखने वाला हूँ। तो यहाँ पे कंटेंट मैं बना रहा हूँ और इसको मैं बना लेता हूँ जल्दी जल्दी फटाफट, ताकि काम थोड़ा सा ईजी हो जाए। तो भाई लोग इस तरीके से मैंने कंटेंट बना लिया है। अब यहाँ पे देखेंगे जो पहला इंट्रो सेक्शन है जिसमें हमने डिस्कस किया है कि मतलब एक क्वेश्चन है जो कि जो मतलब मोल्ड रिमूवल है घर का, वो क्या इंश्योरेंस में कवर होता है। तो इसका मतलब उस बंदे को पता नहीं है कि कवर्ड होता है कि नहीं होता है। तो इसमें हमें बताना है कि मतलब यहाँ पे मैंने बताया कि अगर मोल्ड रिमूवर घर में मोल्ड आ गए हैं तो ये हो सकते हैं कवर्ड हो आपके इंश्योरेंस में, हो सकते हैं नहीं हो। और यहाँ पे जो मोल्ड होते हैं केवल घर के नहीं, हेल्थ के लिए भी नुकसानदायक होते हैं। और इसके बाद यहाँ पे बताया गया है कि मतलब किस तरह के इंश्योरेंस जो है यहाँ पे मोल्ड रिमूवल में आते हैं, यानी किस तरीके का इंश्योरेंस अगर आप लेते हैं तो आपका मोल्ड रिमूवल जो है उसमें कवर हो जाएगा। यहाँ पे उसको फाइल कैसे करना है, अगर आपके पास है तो कैसे आप फाइल कर सकते हैं, और देन कैसे आप अपने घर को मोल्ड से बचा सकते हैं। और फाइनल थॉट लिखा है। और यहाँ पे नीचे आएंगे तो यहाँ पे मेटा डिस्क्रिप्शन ऐड करना होता है, जो कि मेटा डिस्क्रिप्शन 160 करेक्टर का होना चाहिए, उससे ज़्यादा होगा तो वो उतना फ़ायदेमंद नहीं है, थोड़ा सा कम हो, थोड़ा सा या लगभग उसके बराबर ही हो। देन यहाँ पे स्लग होता है, स्लग जो है आपका यूआरएल होता है, और यहाँ पे टाइटल होता है जो आपका मेन यहाँ पे टाइटल दिख रहा है। तो जैसे टाइटल है, हम चाहते हैं ये मत दिखे साइट वाला और सेपरेटर मत दिखे, तो यहाँ पे वो चीज़ें हम हटा देंगे तो देखेंगे साइट और सेपरेटर हट गया है। तो ये चीज़ें हैं। और देन यहाँ पे नीचे आता है SEO एनालिसिस का ऑप्शन आता है, ठीक है। तो यहाँ पे outbound link, image, internal linking, अलग अलग जो यहाँ पे देखेंगे, जो लोग कहते हैं कि ऑन पेज SEO ऑप्टिमाइजेशन नहीं कर पा रहा हूँ, ये सब चीज़ें नहीं होती हैं, भाई यहाँ पे इंडिकेटर्स दिए हुए हैं।
इन इंडिकेटर्स को फाइल करना है। जैसे आउटबाउंड लिंक का लिए बोला है कि कोई आउटबाउंड लिंक नहीं है, इमेज के लिए बोला है कोई इमेज नहीं है पोस्ट में, और जैसे बोला है कि इंटरनल लिंकिंग कोई भी नहीं है, कीवर्ड कीवर्ड फ्रेज नहीं है, तो यहाँ पे मेटा डिस्क्रिप्शन यहाँ पे लिखा गया है, ठीक है। टेक्स्ट का लेंथ कितना है, साइट का टाइटल कितना है, ये सब चीज़ें यहाँ पे देखेंगे। जो अच्छा है उसको गुड जॉब बोल रहा है, जो नहीं अच्छा है उसको बोल रहा है ऐड करने को। तो यहाँ पे सबसे पहले इमेज हम क्रिएट करेंगे। तो इमेज क्रिएट करने के लिए कैनवा जो है इस्तेमाल करते हैं, कैनवा बेस्ट है। अब इमेज का जो है साइज क्या होता है, तो साइज स्टैंडर्ड मैं आपको साइज बता देता हूँ। स्टैंडर्ड साइज आपको यूज करना है बारह सौ और बारह सौ आठ सौ, ठीक है। बारह सौ विड्थ होगा, आठ सौ उसकी हाइट होगी। ये साइज यूज करना है। इमेज कहाँ से मिलेगा, तो इसके लिए अभी है यहाँ से मिल सकता है। तो जैसे यहाँ पे देखेंगे फ्री पिक पे हमें इमेज मिला है। तो कई बार क्या होता है इमेज हमें एक जगह से नहीं मिलता है, हमें सर्च करके मिलता है। तो यहाँ पे जो ये लगा है इसका मतलब ये प्रीमियम इमेज है, और यहाँ पे फ्री इमेज भी आपको मिल जाएंगे। तो जैसे फ्री इमेज की बात करते हैं, ये वाला इमेज हमें लग रहा है ये फ्री है, ठीक है। और यहाँ पे देखेंगे ये इमेज है। अब इसको हम डाउनलोड पे क्लिक करेंगे, ठीक है, डाउनलोड कर लेते हैं और ये इमेज हमारा डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। ये डाउनलोड हो गया, बहुत बड़ा इमेज है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसे साइज़ को रिड्यूस करेंगे। तो रिड्यूस इमेज साइज ऑप्शन आता है और यहाँ पे हम जाएंगे और फिर हम इस इमेज को अपलोड करेंगे जहाँ पे हमने डाउनलोड किया है। देखेंगे पंद्रह एम बी का है, ठीक है, और साइज़ भी बहुत बड़ा है। तो हमें चाहिए कितना, चालीस परसेंट इसका चाहिए। और यहाँ पे हम करते हैं इसके साइज़ को, देखेंगे अब के बी में आ गया है। अब हम क्या करेंगे, कैनवा पे इस इमेज को अपलोड करेंगे क्योंकि हमें वो साइज़ चाहिए जो हमारे काम का हो। और देन अपलोड हो रहा है ये। अपलोड होने के बाद हम क्या करते हैं, इसको ऐड करेंगे और यहाँ पे हम इसको जेपीजी फाइल में कन्वर्ट करके डाउनलोड कर लेंगे। और ये पूरा क्वेश्चन जो है हमारे इमेज का वो होगा, हमारे इमेज का स्लग होगा, ठीक है, हमारे इमेज का टाइटल होगा और उसका अल्ट टैग होगा। तो यहाँ पे इसको हम पेस्ट कर देते हैं और ये हम ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो ये हमारा टाइटल और ये सारी चीज़ें ऐड हो गई हैं। अब अब हमें क्या करना है, यहाँ पे इंटरनल लिंकिंग देना। तो चूंकि अभी हमारा पहला पोस्ट है तो इंटरनल लिंक तो हमारे पास पॉसिबल है नहीं, हमारे पास इंटरनल लिंक ऐसा है नहीं। लेकिन फिर भी अगर आप चाहें तो यहाँ पे टैग से आप बना सकते हैं, बट मैं वो नहीं चाहता हूँ बनाना। और एक्सटर्नल लिंक आप देना चाहें, जैसे होम ओनर इंश्योरेंस, ठीक है, यहाँ पे जैसे स्टैंडर्ड होम ओनर इंश्योरेंस होता है, ठीक है। तो ये क्या है, इसको ऐसे गूगल पे डालें तो यहाँ पे देखो इंश्योरेंस इंफॉर्मेशन इंस्टीट्यूट, ये एक बहुत बड़ा इंस्टीट्यूट है। तो यहाँ पे हम इसको हाइपर लिंक कर सकते हैं और यहाँ से चूंकि जो डेटा है वो काफ़ी हेल्पफुल होगा और काफ़ी ट्रस्टेड डेटा होगा, तो यहाँ पे हम इसको हाइपर लिंक कर देंगे। हमेशा नेक्स्ट ओपन टैब करें जब भी एक्सटर्नल लिंक लगाएं। तो इस तरीके से एक्सटर्नल लिंकिंग आप ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे जैसे एक्सटर्नल लिंकिंग ऐड करेंगे तो देखेंगे इंटरनल लिंक एक्सटर्नल लिंकिंग का ऑप्शन हट गया है, ठीक है। और यहाँ पे और हमने इसको ऐड कर दिया तो देखेंगे सारे हमारे जो है option good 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 हो गए हैं सारे। इंटरनल लिंकिंग नहीं है केवल ये, तो नया पोस्ट है तो कोई दिक्कत नहीं है इसमें इतना ज़्यादा। अब अब जब नेक्स्ट ऑप्शन आता है, ये हमारे जो पेज का ऑप्टिमाइजेशन डन हो जाता है। हमें क्या करना है कि जो है हाईलाइट भी कर लेना है वर्ड को। जैसे हाईलाइट भी अगर आप चाहें तो आप उसको जैसे हाईलाइट करेंगे, इससे क्या हो जाएगा, लाइक यहाँ पे लोग उसका अटेंशन जाता है लोगों को, ठीक है। जब home insurance might cover mould mould यहाँ पे इसको हाईलाइट कर देंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे सर्टेन कंडीशन है इनके, ठीक है। इसी तरह से जैसे ये हैं, ये सारे जो पॉइंट्स हैं उनको हाईलाइट कर देंगे आप तो ज़्यादा बेटर होगा। जो भी कीवर्ड्स हैं उनको हाईलाइट कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पे ज़्यादा कीवर्ड्स हैं नहीं वैसे, तो यहाँ पे हमने उसको हाईलाइट नहीं किया है। जनरली कैंसर है, टारगेट कीवर्ड पे हमने नहीं बनाया, एक कैंसर का क्वेरी का हमने जवाब दिया है, ठीक है। अब हमारा ये हो जाता है। देन हम आते हैं, हम यहाँ पे आ जाएंगे अपने पोस्ट में। पोस्ट में आने के बाद सबसे पहले हम क्या करेंगे, कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। कैटेगरी सेलेक्ट करने के बाद क्या है, मोल्ड रिमूवल का है। मोल्ड रिमूवल हमने कैटेगरी यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे जैसे इंश्योरेंस में कवर टाइप, देखो यहाँ पे जैसे ये कीवर्ड है, इसको भी हम आ, क्या कर लेंगे, बोल्ड कर लेंगे इस तरीके से, ठीक है। अब ये हमारा रेडी हो गया। देन हम इसको पब्लिश कर देंगे। ये फर्स्ट ब्लॉग है और इस तरह से हम पब्लिश कर देंगे। कंटेंट राइटिंग का पूरा प्रोसेस हमने बताया। तो इस तरह से हमारा कुछ ब्लॉग देखेंगे दिखेगा जिसको हमने पब्लिश कर दिया है। और यहाँ पे जब होम पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इस तरीके का दिखेगा। इसको हम और भी डिजाइन कर सकते हैं। जैसे ये चाहते हैं ये सब चीज़ें ना दिखें तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, डैशबोर्ड में जाना होगा, कस्टमाइज ऑप्शन पे जाना होगा, ठीक है। और यहाँ पे हमें लेआउट, ब्लॉग, ठीक है। अब चाहते हैं पोस्ट डेट ना दिखे, पोस्ट का ऑथर ना दिखे, ठीक है, पोस्ट टैग ना दिखे, पोस्ट कमेंट काउंट ना दिखे, ठीक है। ये उसमें पोस्ट, और ये हम चाहते हैं ये जीरो रहे, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे ये जीरो हो जाएगा। रीड मोर ये ऑप्शन ना रहे, ठीक है, तो यहाँ पे ये ऑप्शन हट गया, ठीक है। और यहाँ पे कैटेगरी भी ना दिखे तो ये कैटेगरी भी हट जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सिंगल पोस्ट में हम अगर करना चाहें, जैसे पोस्ट डेट ना दिखे, ऑथर का नाम ना दिखे, पोस्ट की कैटेगरी दिखाना चाहें, पोस्ट के टैग, ठीक है, और यहाँ पे पोस्ट नेविगेशन ना दिखे। आ, उसके बाद यहाँ पे जो हालांकि आपका फीचर इमेज है उसको भी, जैसे फीचर इमेज टाइटल, जैसे जैसे feature image feature image display, feature image above title या फिर टाइटल के नीचे बिलो टाइटल हम कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हम अलग अलग तरीके से अब देखेंगे फीचर इमेज टाइटल के नीचे दिखेगा, ठीक है। तो ये हमारे ऊपर है। और उसके बाद यहाँ पे हम पब्लिश पे क्लिक कर देंगे। तो ये सब चेंजेस हम कर सकते हैं अपने ब्लॉग में, अपनी चीज़ों में।
और स्टार्टिंग में क्या है, जब स्टार्टिंग में जब कंटेंट आप लिखें तो मैनुअली सबमिट कर दें इसको, लाइक इंडेक्सिंग के लिए कुछ समय के लिए कुछ दिन प्रोसेस करते जाएं और कोशिश करें रेगुलर कंटेंट लिखें, एक दो दिन करके छोड़ने से काम नहीं चलेगा। तो ये काम करना है आपका कंटेंट का। अब बात करते हैं बैकलिंक्स। बैकलिंक्स देखिए इन तरह के साइटों के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं, कई तरीके के बैकलिंक्स हैं। तो सबसे पहला जो बैकलिंक टाइप है, आपको क्या करना है, सोशल मीडिया लिंक्स बना लेने हैं इनके। सोशल मीडिया जैसे इंस्टाग्राम हो गया आपका, फेसबुक हो गया आपका, और आपका ट्विटर हो गया, पिंटरेस्ट हो गया, ये सब बना लेने हैं। इसके लिए यहाँ से लिंक मिलेगा। और इसके बाद यहाँ पे मीडियम पे, जैसे ये सपोज ये पोस्ट आपने लिखा है तो आप क्या कर सकते हो, अपने पोस्ट को ना रीशेयर करके, रीपर्पस करके भी आप जो है Traffic जनरेट कर सकते हो। जैसे हमारा ये पोस्ट है, हम इसको कॉपी किए हैं यूआरएल। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि मैं कैसे रिपर्पस करता हूँ लिंक, इसको रिपर्पस करूँगा मैं मीडियम के थ्रू। स्टोरेज पे क्लिक किए और यहाँ पे इंपोर्ट स्टोरी पे क्लिक कर दिए और यहाँ पे हमने क्या कर दिया, स्टोरी को क्या कर दिया, इंपोर्ट कर दिया। ठीक है, यहाँ पे देखेंगे ये टाइटल के साथ ही हमारा जो है स्टोरी यहाँ पे इंपोर्ट हो गया है और यहाँ पे हमारा लिंक आ गया ओरिजिनली पब्लिश यहाँ पे, और देन हम इसको पब्लिश कर सकते हैं और यहाँ पे डाल सकते हैं mould removal, mould removal insurance. ठीक है, तो इस तरह से हम रिपर्पस करके भी कंटेंट को लिंक बना सकते हैं। इसके अलावा रिसोर्स पेजेस फाइंड कर सकते हैं और वहाँ पे भी लिंक बना सकते हैं। तो मैं कुछ कि यहाँ पे यहाँ पे हम कीवर्ड डालते हैं, जो नेक्स्ट स्ट्रेटजी मैं बता रहा हूँ बैकलिंक्स का, वो है resource pages. Resource pages find करना बहुत ही आसान है। जहाँ पे रिसोर्स पेजेस का सिंपल सा मतलब है ऐसे पेजेस जहाँ पे नंबर ऑफ एक एक टाइप के, एक नीच के रिसोर्स वहाँ पे होते हैं। तो यहाँ पे जैसे मोल्ड हम रिमूवल डालते हैं और यहाँ पे हम ये लिख देते हैं इन यू आर एल, यहाँ पे सॉरी एन यू आर एल है, इन यू आर एल रिसोर्स सबमिशन, मतलब गूगल हमें केवल ऐसे दिखाएगा जिसमें रिसोर्स सबमिट का ऑप्शन दिखेगा। जैसे यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे देखेंगे, ये प्रोसेस लंबा चलता है, एक मिनट का खेल नहीं है, इसमें टाइम देना पड़ता है, आपको फाइंड करना पड़ेगा और देन आपको वहाँ पे रिसोर्स सबमिट करने पड़ेंगे। जैसे ये देखेंगे, अब मैं आपको दिखाना चाहूँगा, जैसे हमें यहाँ पे एक यहाँ पे मिल गया जहाँ पे हम सबमिट कर सकते हैं रिसोर्स। तो यहाँ पे नाम इंटर करेंगे, ठीक है, और टाइटल इंटर करेंगे, फाउंडर, ठीक है, और यहाँ पे कंपनी नेम, ठीक है, कंपनी नेम इंटर कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे सेलेक्ट करोगे यूनाइटेड स्टेट, तो यहाँ पे जैसे नीचे से आते हैं, सॉरी, यहाँ पे यूएस का नंबर हम इंटर कर देंगे। तो देखिए ट्रिक होता है, लोग बहुत सारे लोग टेम्प नंबर इंटर करके सारे काम करते हैं, तो टेम्प नंबर इंटर कर सकते हैं आप इसमें। तो मैं इसे देखो यूएस टेम्प नंबर सर्च करता हूँ, टेम्परेरी नंबर मतलब टेम्प नंबर, तो यहाँ पे मिल जाएगा, बहुत सारे नंबर मिल जाते हैं। देखेंगे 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 यूएस का ये टेम्प नंबर है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसको कॉपी करेंगे और यहाँ पे हम सबमिट कर देंगे, ठीक है। ईमेल आईडी हम इंटर कर देंगे, ठीक है। तो ईमेल आईडी हम इंटर कर देते हैं, जो भी हमारा ये है डॉट कॉम वेबसाइट का नाम, वेबसाइट का यूआरएल देखेंगे यहाँ पे, यही मेन तो पर्पस होता है हमारा। यहाँ पे वेबसाइट यूआरएल इंटर कर देंगे, ठीक है। एड्रेस देखिए, एड्रेस एड्रेस अगर मैंडेटरी हो तो एड्रेस आप जो है टेम्प एड्रेस भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम और देखेंगे ये सब कोई भी हमारा मैंडेटरी नहीं है, ये मैंडेटरी है, तो इसमें हम क्या करेंगे, अबाउट अस का हमारा जो कंटेंट है उसको थोड़ा सा यहाँ पे हम इंटर कर देंगे। थोड़ा सा डिटेल में लिखना होता है, ये मुझे पता है, मैंने बनाया है तो मैं कर लिया हूँ, तो इसके लिए तो यहाँ पे हम डाल देते हैं कंटेंट। और अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे पीडीएफ भी इम्पोर्टेंट नहीं है, प्रोजेक्ट यूआरएल में क्या करेंगे, ये हम अपने कंटेंट का यूआरएल यहाँ पे इंटर कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे नीचे से हमें सेलेक्ट करना है कैटेगरी, ये बहुत ज़रूरी है।
नहीं सही रहेगा तो डिलीट होने के चांसेस कई गुना होते हैं। तो मोल्ड हम सर्च करते हैं,
हाँ, ये मोल्ड रिमूवल और आ, क्या है रेडीमेशन, ये है। तो बहुत सारे कैटेगरी हैं इसमें, देखेंगे कैटेगरी का कमी नहीं है, ठीक है। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे सबमिट पे हम क्लिक कर देंगे तो ये हमारा जो है सबमिट हो जाएगा प्रोजेक्ट, ठीक है। और ये कुछ दिन में जो है पब्लिश वेबसाइट पे शो होने लगेगा, कहीं ना कहीं रिसोर्स में ऐड हो जाएगा। तो ऐसे बहुत सारे रिसोर्सेस हैं जिनको फाइंड कर सकते हैं और जिनको सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारे ऊपर है। तो इस तरह से रिसोर्स पेज की बैकलिंक्स बनाते हैं, रिसोर्स पेज बैकलिंक बिल्डिंग करते हैं। और इसके बाद जो नेक्स्ट मैं आपको बताने वाला हूँ बैकलिंक बिल्डिंग का, ये सब हेल्प करेगा भाई Traffic बढ़ाने में, ये सब चीज़ें, तो इसलिए इंपॉर्टेंट है, बता रहा हूँ, तो ध्यान से सुन लो। तो बहुत सारी वेबसाइट हैं जहाँ पे प्रोफाइल में हमें लिंक लगाने को मिलता है, जैसे साउंड क्लाउड हो गया, जो है टेड हो गया, यहाँ पे तो यहाँ पे जाके आसानी से अकाउंट भी क्रिएट हो जाता है। जैसे यहाँ पे अगर हम क्रिएट नाउ पे क्लिक करते हैं, देखेंगे फेसबुक, हम गूगल, कहीं से भी अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे हम अकाउंट में लॉगिन कर गए हैं डायरेक्टली, ठीक है। ये हमने गूगल से डायरेक्टली लॉगिन कर गए। अब आते हैं प्रोफाइल में। प्रोफाइल में आने के बाद देखेंगे यहाँ पे कई सारे जो है लिंक लगाने के ऑप्शन मिल जाते हैं। तो जैसे यहाँ पे हम जाते हैं, तो जैसे कि यहाँ पे हमने अपना लिंक ऐड कर दिया और यहाँ पे हम चेंज कर देते हैं इसका नाम, ठीक है। और यहाँ पे हम इसका नाम बदल देते हैं, ठीक है। और यहाँ पे देखेंगे हमने लिंक ऐड कर दिया। इस तरह बहुत सारे लिंक ऐड कर सकते हैं इसमें। हमने लिंक लगा दिया है। अब देखेंगे यहाँ पे लिंक है, जैसे कोई क्लिक करेगा देखेंगे इस साइट पे ओपन आ जाएगा। तो इस तरह से प्रोफाइल क्रिएशन से भी आप लिंक बना सकते हैं, बैकलिंक्स बना सकते हैं। तो ये कुछ कॉमन तरीके हैं बैकलिंक्स बनाने के। इसके अलावा फोरम्स हो गए हैं, पीडीएफ सबमिशन हो गया, ठीक है। इसके अलावा लिंक एक्सचेंज हो गया, पेड पीआर हो गया, गेस्ट पोस्टिंग हो गया। ये बहुत सारे तरीके के हैं जहाँ से आप बैकलिंक्स बना सकते हैं। ये सारे तरीके का लिस्ट मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ पे फाइंड कर सकते हैं।
तो ये हो गया बैकलिंक्स जो कि बहुत ज़रूरी है। अब बात आती है मोनेटाइजेशन का। देखिए मोनेटाइजेशन अगर बात करें तो आप सभी को पता है कि गूगल का जो मोनेटाइजेशन है एडसेंस का, वो आपको मिल ही जाएगा आपकी साइट पे जैसे Traffic आता है। लेकिन इसके अलावा जो कॉल जो आपको अफिलिएट मोनेटाइजेशन के हैं वो कैसे मिलेंगे, उसके लिए क्या करना होता है, कहाँ से मिलेंगे, ये सब चीज़ें हम जान लेते हैं। तो देखेंगे जैसे जैसे Traffic ग्रो होगा, तो मैंने लास्ट वीडियो में जब नीचे के बारे में बात किया था उसमें भी जिक्र किया था मैंने ऑफर वर्ल्ड का। तो ऑफर वर्ल्ड एक वेबसाइट है जहाँ से आपको हर नीचेस के अराउंड अफिलिएट मिल जाएंगे। वहाँ पे अलग-अलग तरीके के लाइक ऐप इंस्टॉल करने के या फिर कॉल कर, कॉल करने के, लीड जनरेट करने के, सेल के आपके पैसे मिलते हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ मेरे नीचे के अराउंड ऑफर वॉल्ट। यहाँ पे हमने सर्च करते हैं और यहाँ पे देखेंगे ये इस तरीके से ये दिखता है कुछ। यहाँ पे आपको वैसे भी आपको दिख रहे होंगे कि अलग-अलग ऑफर जो चल रहे हैं अफिलिएट नेटवर्क के, वो यहाँ पे अफिलिएट नेटवर्क क्या करते हैं, अपने ऑफर को लाके यहाँ पे सबमिट करते हैं और जो अफिलिएट्स होते हैं यहाँ से ऑफर पिक करके उस अफिलिएट नेटवर्क पे जाते हैं, उनसे कनेक्ट करते हैं और देन हम वहाँ पे प्रमोट करते हैं। तो जैसे ये है वेबसाइट ऑफर वर्ल्ड। तो जैसे हमारा मोल्ड रिमूवल है तो हम यहाँ पे सर्च करते हैं मोल्ड रिमूवल, ठीक है। अब देखेंगे मोल्ड रिमूवल यहाँ पे देखेंगे सर्विस का हमें मिल रहा है कितना है, साठ डॉलर पे पे आउट है, यूएस है कंट्री, ई लोकल जो है नेटवर्क इस्तेमाल कर रहा है। यहाँ पे जैसे मोल्ड रिमूवल का है, मोल्ड रिमूवल पे साठ डॉलर है और यहाँ पे डॉप कॉल पे है, डॉप कॉल पे है, ठीक है। तो ऐसे हम इसको ओपन जब करेंगे ना तो इस तरह से देख सकते हैं कि लास्ट अपडेट हुआ था अक्टूबर 2024 को, अभी लेटेस्ट में आ, कल ही अपडेट हुआ है, सॉरी दो, दो दिन पहले ही, चूँकि वीडियो बाद में आएगा। पे पर कॉल है, home service mould removal, pay per call मिलेगा, पर कॉल के हिसाब से मिलेगा। प्रीव्यू लैंडिंग पेज है जिसको आप प्रमोट करना चाहते हैं उस लैंडिंग पेज को भी आप देख सकते हैं साइन अप करके डॉप कॉल पे। और यहाँ पे पूरा जानकारी भी लिखा है, 90 सेकेंड आफ्टर आईवीआर, ठीक है, 90 सेकेंड कॉल होना चाहिए, 60 पे आउट होगा साठ डॉलर का, जियो लोकेशन भी मेंशन है। उसके बाद यहाँ पे मंडे संडे और 8 से 10 के बीच में होना चाहिए, टाइम भी मेंशन है। तो आप एड शेड्यूलिंग भी अपना सही से या फिर जो, जो काम है प्रमोशन भी सही से कर सकते हैं। नंबर आप कॉन्करेंट कॉल 3, डेली का 5, वाइबल कॉल आप दे सकते हैं। यहाँ पे पेमेंट शेड्यूल मंथ में मिलेगा, नेट 15 को मिनिमम 100 पे। Search traffic, social traffic, native traffic, display traffic, video traffic यहाँ पे अलाउड है। Incentive, SMS transfer, fake call, ये सब चीज़ें अलाउड नहीं है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको मिल गई हैं। और यहाँ पे डॉप कॉल पे जाके साइन अप भी कर सकते हैं। फ्री अकाउंट क्रिएट होता है, मेरा अकाउंट है डॉप कॉल पे, तो यहाँ पे डॉप कॉल पे जाके हम उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और उनको हम अपने वेबसाइट के बारे में बता सकते हैं। तो देखेंगे यहाँ पे अकाउंट मैंने बनाया है और अकाउंट तुरंत ही बन गया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ से ऑफर में आपको मिल जाते हैं सारे ऑफर, सारे तरह के देखेंगे लिस्ट है पूरा, कितने तरीके के ऑफर या लर्न का, रन करते हैं और कंट्रीज भी आपको मिल जाते हैं। तो जैसे यहाँ पे देखेंगे स्टेटस हमारे पास एक ऑफर है और सॉरी और यहाँ पे देखेंगे जैसे हम यहाँ पे जाते हैं ऑफर में और यहाँ पे हम कंट्री यूनाइटेड स्टेट सेलेक्ट कर लेते हैं। कैटेगरी देखेंगे, कैटेगरी अलग-अलग है, कोई भी कैटेगरी सेलेक्ट कर सकते हैं, टाइप भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और या फिर आप डायरेक्टली उस ऑफर पे जाके अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे पे आउट भी आपको लिखा हुआ है कितना पेमेंट मिलेगा आपको, और अगर आप वो चीज़ें करते हो जो यहाँ पे दिया गया है तो इस तरीके से आपको अफिलिएट भी मिल जाएगा। इसके अलावा इम्पैक्ट है, शेयर सेल है, अगर प्रोडक्ट के लिए चाहिए, अमेजन है, ये सारे अफिलिएट प्लेटफॉर्म है जहाँ पे जाके आप अकाउंट बना सकते हो और वहाँ से आप जाके सर्विसेज को उठा सकते हो और उनको।